हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। Vision IAS के PT 365 को कवर किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत ये हमारा टॉपिक है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड को कवर किया जा चुका है। आज का जो हमारा पार्ट है वह पार्ट थर्ड होगा, जिसके तहत आपका ये Science & Technology का जो सेक्शन है वह फिनिश हो जाएगा। तो इसको आपको तीन पार्ट में कंप्लीट कराया जा रहा है, जो कि अप्रैल 2023 से दिसंबर 2023 तक के करंट अफेयर को कंप्लीट करता है। चलिए तो आप कौन-कौन से टॉपिक रह गए हैं, कौन से टॉपिक कवर किए जा चुके हैं, उनके बारे में जानते हैं कि सबसे पहले हमने इसके जैव प्रौद्योगिकी और सूचना प्रौद्योगिकी को पार्ट फर्स्ट में कंप्लीट किया था। सेकंड पार्ट में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी को कंप्लीट किया था, साथ ही साथ आपके स्वास्थ्य के टॉपिक को कवर किया हुआ था। तो ये चार टॉपिक आपके दो पार्ट के अंतर्गत फिनिश होते हैं। आज का जो हमारा तीसरा पार्ट है, इसके अंतर्गत आएगा वैकल्पिक ऊर्जा, जो कि फिफ्थ इसका टॉपिक है। फिर आता है रक्षा, रक्षा के संदर्भ में पढ़ेंगे। रक्षा के बाद आएगा आपका अवार्ड्स एवं पुरस्कार और विविध के संदर्भ में हमारे आज के टॉपिक रहेंगे। तो इसके संदर्भ में विस्तृत में चर्चा की जाएगी। चलिए तो एक एक करके पहले नंबर पे टॉपिक जान लेते हैं कि इसके सब टॉपिक कौन से हैं। आता है वैकल्पिक ऊर्जा, जिसमें आता है पहले नंबर पर बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली, लिथियम आयन बैटरी, छोटे modular reactor, net energy gain, Kakrapar परमाणु ऊर्जा संयंत्र। अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियां, इलेक्ट्रिक वाहन से ग्रिड चार्जिंग, विखंडन मोलिब्डेनम निन्यानवे, डायरेक्ट मेथेनॉल फ्यूल सेल। रक्षा के संदर्भ में आता है S four hundred, air defence system, hypersonic missile. सुर्खियों में रहे महत्वपूर्ण मिसाइल जिसमें प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल, अस्त्र missile, spike non line of sight anti tank missile. सुर्खियों में रहे ड्रोन जैसे एयरक्राफ्ट, सबमरीन, ड्रोन या मानव रहित हवाई वाहन, tactical airborne platform for aerial surveillance beyond horizon 201 के बारे में, autonomous flying wing technology demonstrator के बारे में, M Q nine B Reaper विमान एवं helicopter, M H sixty R Romeo helicopter, Dhruv उन्नत हल्का हेलीकॉप्टर, हल्का लड़ाकू विमान Tejas, light compact helicopter Prachand, Pandubi, project 75, Imphal, I N S Imphal. अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों में जैसे Dhanush, artillery gun, cluster bomb, Neerakshi, Varunastra, thermobaric bomb, project Sanjay इसके अंतर्गत आते हैं। अवार्ड्स एवं पुरस्कार में आते हैं भौतिकी में नोबेल पुरस्कार, रसायन में नोबेल पुरस्कार और फिजियोलॉजी या मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार। विविध के संदर्भ में जैसे दुर्लभ हिग्स बोसॉन का क्षय, सुपर कंडक्टिविटी, दुर्लभ भूतत्व, वेनेडियम, प्रयोगशाला में निर्मित हीरे, joint magneto resistance, radiometric dating, राष्ट्रीय रोबोटिक रणनीति का मसौदा और हाइब्रिड नैनोकण आते हैं। अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियां जिसमें सपूत phosphorus, super critical carbon dioxide, tantalum आता है और हाइपरलूप इसके अंतर्गत आते हैं। तो ये आपके प्रमुख मेजर टॉपिक हैं। चलिए तो शुरू करते हैं।
pdf प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको Science & Technology की pdf मिलेगी। साथ ही साथ आपको जो अभी तक PT 365 कवर किए जा चुके हैं उनकी भी pdf उपलब्ध हो जाएगी। चलिए तो हमारा जो पहला टॉपिक आता है वह है वैकल्पिक ऊर्जा। वैकल्पिक ऊर्जा के अंतर्गत आता है पहला बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली। सुर्खियों में क्यों? Solar energy corporation of India limited ने छत्तीसगढ़ में भारत की सबसे बड़ी बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम को सफलतापूर्वक शुरू किया हुआ है। इसके अंतर्गत शुरू किए गए तथ्यों के अंतर्गत देखते हैं। पहला तो आता है कि शुरू किए गए BESS या बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम सौर ऊर्जा का उपयोग करके ऊर्जा भंडारण करते हैं। SECI यानी कि solar energy corporation of India limited नवीन और नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। इसके पहले केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वित्त बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली के विकास, व्यवहार्यता, अंतराल वित्त पोषण की एक योजना को मंजूरी दे दी गई है। विद्युत ऊर्जा भंडारण के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें यांत्रिक के अंतर्गत आता है pump hydro, pump hydro, fly wheel, compressed air आता है। विद्युत रसायन में द्वितीयक बैटरी, द्वितीयक बैटरी लेड या एसिड की, द्वितीयक बैटरी फ्लो बैटरी इसके अंतर्गत आती है। फिर आता है विद्युतीय में double layer capacitor, super conductivity magnetic energy storage होता है और जिसमें रसायन और तापीय दो अलग अलग तरीके से होता है, जिसमें हाइड्रोजन फ्यूल सेल और तापीय थर्मल एसेंसिबल हीट स्टोरेज इसके अंतर्गत आता है। तो ये प्रमुख इसका वर्गीकरण के तौर पर देखते हैं। चलिए तो अब समझते हैं कि बैटरी ऊर्जा भंडारण होती क्या है। यह एक प्रकार का विद्युत रासायनिक भंडारण प्रणाली होती है जिसमें विभिन्न बिजली के भंडारित करने के लिए अलग अलग विद्युत रासायनिक अभिक्रियाओं का उपयोग किया जाता है। जैसे कि इस तरीके की विद्युत रासायनिक क्रियाएं यांत्रिक, विद्युत रासायनिक और विद्युतीय और विद्युतीय के अंतर्गत रासायनिक और तापीय इन परियोजनाओं का मतलब कि विद्युत रसायनों का यूज किया जाता है। इसमें ऊर्जा क्षेत्र में ऊर्जा भंडारण प्रणाली के कई उपयोग होते हैं, जैसे कि इसका उपयोग या तो स्वतंत्र रूप में किया जाता है या फिर उत्पादन, पारेषण और वितरण में विभिन्न स्तरों पर इसका उपयोग करते हैं। BESS के प्रकार को देखा जाए तो इसके अंतर्गत प्रमुख प्रकार हैं, जिसमें पहला आता है स्टैंडर्ड या नॉन फ्लो बैटरियाँ और दूसरी आती हैं फ्लो बैटरियाँ। नॉन फ्लो बैटरियाँ भी बैटरियाँ होती हैं जहाँ पर इन्हां पर इलेक्ट्रोलाइट में डूबी हुई प्लेटों के युग्म होते हैं और इन दोनों प्लेटों को अलग करने के लिए उनके बीच कुचालक सामग्री होती है, जैसे उदाहरण के तौर पर lead acid battery, nickel cadmium battery, lithium ion battery और सोडियम सल्फर बैटरी आती है। और फ्लो बैटरी के अंतर्गत फ्लो बैटरी वो बैटरी होती है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक प्रवाह को नियंत्रित करने के लिए इलेक्ट्रोलाइट के टैंक और मेम्ब्रेन का उपयोग किया जाता है। इनमें इलेक्ट्रोलाइट के प्रवाह को नियंत्रित करने के लिए पंप का उपयोग किया जाता है, जैसे कि।
Redox flow battery, hybrid flow battery इसके अंतर्गत आती हैं। तो ये नॉन फ्लो और फ्लो बैटरी के अंतर्गत ही प्रमुख है, अलग अलग प्रकार है। अब आता है कि वीजीएफ योजना के मुख्य बिंदुओं पर नजर डाली जाए तो इसमें देखा जाता है कि जो इस योजना को 2030-31 के लिए 4000 मेगावाट की बी बी ई एस एस परियोजनाओं के विकास की परिकल्पना दी गई है, जिसमें 40% वित्तीय समर्थन प्राप्त किया जाएगा और यह इनका लक्ष्य 5.50 से 6.60 रुपये प्रति किलोवाट घंटा के बीच लेवेलाइज्ड कॉस्ट ऑफ स्टोरेज प्राप्त करना होता है और इनके यह केंद्रीय विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। अब आता है नेक्स्ट लिथियम आयन बैटरी के बारे में। यह जो बैटरी है इसके लिए हाल ही में नोबेल पुरस्कार विजेता लिथियम आयन बैटरी के सह आविष्कारक जॉन बेनिस्टर गुड इनफ का निधन हो गया। जब बैटरी लिथियम आयन बैटरी के बारे में देखा जाए तो यह बैटरी एक प्रकार की रिचार्जेबल बैटरी है। डिस्चार्ज होने पर लिथियम आयन ऋणात्मक इलेक्ट्रोड से धनात्मक इलेक्ट्रोड की ओर गमन करते हैं और वहीं चार्ज करने पर इन्हें पुनः धनात्मक इलेक्ट्रोड से ऋणात्मक इलेक्ट्रोड की ओर वापस आ जाते हैं। इस बैटरी में इलेक्ट्रोड के रूप में निम्नलिखित सामग्रियों का उपयोग किया जाता है, जैसे कि लिथियम कोबाल्ट ऑक्साइड, जो कि अधिकतर पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में पाया जाता है। दूसरा आता है लिथियम मैग्नीज ऑक्साइड, जो कि इलेक्ट्रिक ऑटोमोबाइल में प्रयुक्त होता है। Lithium iron phosphate, Goodenough ने कोबाल्ट ऑक्साइड के कैथोड से लिथियम बैटरी का विकास किया और इस कैथोड ने पहले की बैटरियों की तुलना में अधिक वोल्टेज प्रदान किया था। लिथियम आयन बैटरियों में इलेक्ट्रोलाइट के रूप में सामान्यतः ईथर का उपयोग किया जाता है, जो कि ईथर कार्बन की यौगिक की एक श्रेणी आती है। सॉलिड स्टेट लिथियम बैटरियों में बेहतर ऊर्जा घनत्व की क्षमता होती है, तो यह लिथियम आयन बैटरी के अंतर्गत आता है। अब आता है कि इसके लाभ और नुकसान क्या होते हैं। इसके लाभ को देखा जाए तो इनका वजन कम होता है, लेकिन इनका जो घनत्व होता है वह अधिक होता है। लेड एसिड बैटरी केवल 400 से 500 चार्ज साइकिल होते हैं, जबकि लिथियम आयन में 5000 या उससे अधिक चार्ज साइकिल होते हैं। और यह जब चा पाँच हज़ार चार्ज चार्ज को पूरा कर लेती है तब इसे लिथियम आयन बैटरी को पूरी तरीके से चार्ज माना जाता है। इसके तुलनात्मक रूप से देखा जाए तो इसमें कम रखरखाव की आवश्यकता होती है, सेल्फ डिस्चार्ज की दर कम होती है, मेमोरी में इम्पैक्ट की स्थिति उत्पन्न नहीं होती है। मेमोरी इम्पैक्ट का मतलब होता है कि जिसमें बार बार आंशिक डिस्चार्ज होने या चार्ज के कारण बैटरी अपनी कम क्षमता को मेमोरी में डाल देती है और इस वजह से बैटरी की क्षमता कम हो जाती है। लिथियम आयन बैटरी के नुकसान क्या है? क्योंकि किसी भी चीज़ के अगर प्रॉफिट होते हैं तो उसके लॉस भी साथ में जुड़े हुए रहते हैं। पहला आता है कि कीमत अधिक होना, दूसरा आता है कि इसका उपयोग उपयोग शीघ्र गर्म हो जाती है और इसे थर्मल रनवे तथा आग लगने की घटना से यह घटित होती है।
सुर्खी में और रही अन्य बैटरियां या सिस्टम के बारे में, जिसमें पहला आता है एडवांस केमिस्ट्री सेल की बैटरी। इस बैटरी का उपयोग भारी उद्योग मंत्रालय ने national programme on advance chemistry cell battery storage पर पीएलआई योजना के तहत एसीसी ने विनिर्माण के लिए फिर से बोलियां आमंत्रित करने की घोषणा की। एसीसी उन्नत भंडारण प्रौद्योगिकी की एक नई पीढ़ी है जो कि विद्युत ऊर्जा को या तो विद्युत रासायनिक या रासायनिक ऊर्जा के रूप में भंडारित करती है, साथ ही आवश्यकता पड़ने पर इसे वापस विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देती है। Biodegradable super paper super capacitor जो कि Gujarat energy research and development institute and management institute नए वैज्ञानिकों ने पेपर आधारित सुपर कैपेसिटर विकसित किया है। यह डिवाइस पतली, हल्की और बायोडिग्रेडेबल होती है और यह सुपर कैपेसिटर एक इलेक्ट्रोकेमिकल चार्ज स्टोरेज डिवाइस भी होती है और इसका विकास सी बर्ड या मरीन मैक्रो एल्गी ने किया हुआ है। ग्रेविटी बैटरी, ग्रेविटी बैटरी जो है वह लिफ्टिंग या चार्ज करना और लोअरिंग या डिस्चार्ज करने की प्रक्रिया इसमें शामिल होती है। इसके लाभ में आता है इसके कार्य में कि यह जब यह प्रचुर मात्रा में हरित ऊर्जा उपलब्ध होती है तो ये बैटरियाँ भारी वजन को हवा में उठाने या इसे डीप सॉफ्ट के शीर्ष तक उठाने के लिए ऊर्जा का उपयोग करती हैं। सोडियम आयन बैटरी, यह उस तरीके की बैटरी होती है जो कि विद्युत ऊर्जा को संग्रहित करने और मुक्त करने के लिए आवेश वाहक के रूप में सोडियम आयनों का उपयोग करती है। और वर्तमान में लिथियम आयन बैटरी के एक व्यवहार्य विकल्प के रूप में इसे विकसित हो रही है और इनका कारण है कि इनकी कम लागत और सोडियम संसाधनों की प्राकृतिक प्रचुरता का होना है। अब आता है छोटे मॉड्यूलर रिएक्टर के बारे में। यह छोटे मॉड्यूलर रिएक्टर जो है वह चीन ने दुनिया का पहला चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर आरंभ किया है। इनके निर्माण में स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर डिजाइन का उपयोग किया गया है। तो किसका ये उपयोग किया गया है? स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर डिजाइन का इसमें उपयोग किया गया। चलिए तो जानते हैं कि स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर होते क्या हैं और हाल ही में इससे संबंधित क्या तथ्य आए हुए हैं, मतलब कि क्या इन्फॉर्मेशन आई हुई है और इनके प्रकार को भी जानते हैं। इसमें सबसे पहले तो इसके बारे में जानते हैं कि यह होते क्या है, जिन्हें स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर कहा जाता है। स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर जो है वह 30 मेगावाट से 300 प्लस मेगावाट तक की विद्युत उत्पादन क्षमता वाले एडवांस परमाणु रिएक्टर होते हैं। इन्हें की जो संरचना को देखा जाए तो यह मतलब कि इसमें स्मॉल का जो मतलब होता है ये तीन अक्षरों से जो मिलकर बना हुआ है, स्मॉल मॉड्यूलर और रिएक्टर, जिसमें स्मॉल जो होता है वह स्मॉल भौतिक रूप से पारंपरिक परमाणु ऊर्जा को रिएक्टर की तुलना में छोटे आकार वाला होता है, स्मॉल का ये अर्थ होता है। मॉड्यूलर मतलब होता है कि इनकी प्रणालियों और घटकों को कारखाने में असेंबल किया जाता है और एक पूर्ण इकाई के रूप में दूसरे स्थान पर स्थापित करने के लिए भेजा जा सकता है। ये मॉड्यूलर के संदर्भ में। और रिएक्टर मतलब होता है कि इसके तहत परमाणु विखंडन की प्रक्रिया द्वारा ऊष्मा को पैदा करके उत्पादन किया जाता है। इसके अंतर्गत इसके प्रकार को देखा जाए तो इसमें कई प्रकार होते हैं, जैसे पहला आता है land based water cooled स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर। दूसरा आता है marine waste water cooled small modular reactor, high temperature waste water cooled reactor, liquid metal cooled fast neutron spectrum, molten salt reactor, micro reactor इसके अंतर्गत आता है। इसमें पहला जो आता है land waste water cooled reactor जो है वह इस श्रेणी के रिएक्टर के अंतर्गत आता है जिसमें पी एच डब्ल्यू आर प्रौद्योगिकियों आदि के लिए अलग अलग संरचना वाले water cooled S M R design किए जाते हैं। इन्हें इनकी नौकाओं, दूसरे वाले जो marine waste water cooled reactor है इसमें नौकाओं, जहाज़ों, फ्लोटिंग इकाइयों के रूप में स्थापित किया जाता है। High temperature waste water cooled reactor में इसमें कई उद्योग इस्तेमाल किए जाते हैं, साथ ही इनका उपयोग एक साथ ऊष्मा और बिजली दोनों के उत्पादन में भी किया जाता है। Liquid metal cooled fast neutron spectrum में एक प्रकार की यह डिजाइन का फास्ट न्यूट्रॉन तकनीक पर आधारित होता है जिसमें लिथियम, सोडियम, लेड और लेड बिस्मथ जैसे अलग अलग शीतलकों का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट तरीके के माल्टेन सॉल्ट रिएक्टर, ये एक तरीके का ईंधन भरने के बाद कई वर्षों तक कार्य करने में सक्षम होते हैं। इसमें चालू अवस्था में ईंधन भरने का कोई विकल्प मौजूद होता है। माइक्रो रिएक्टर वह रिएक्टर होते हैं जो कि light water, helium, molten salt और तरल धातु सहित अलग अलग प्रकार के शीतलकों का उपयोग इसके अंतर्गत किया जाता है। इससे संबंधित तथ्य में देखते हैं कि अभी हाल ही में चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर में शीतलन के लिए हीलियम गैस का उपयोग किया जाता है, जबकि पारंपरिक परमाणु रिएक्टर में दाब युक्त जल का उपयोग किया जाता है। तो इसमें ये इसकी खास विशेषता है कि इसमें हीलियम गैस का उपयोग शीतलन के लिए किया जाता है और यह पारंपरिक परमाणु में जबकि दाब युक्त जल का उपयोग किया जाता है। और अभी हाल ही में क्या हुआ है कि चीन ने दुनिया का पहला चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर आरंभ किया गया है और इसको स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर डिजाइन इसके अंतर्गत किया गया है। अब आता है इसके लाभ को देखा जाए। पहला तो आता है एडेप्टेबल और स्केलेबल, जिसमें विद्युत आपूर्ति की मांग के अनुसार आवश्यक क्षमता वाले एस एम आर बनाए जाते हैं। ईंधन काफ़ी अधिक तक चल समय तक चलता है। कॉम्पैक्ट डिजाइन है जिसमें कम भूमि की आवश्यकता होती है। पैसिव सेफ्टी फीचर्स होता है जो कि रिएक्टर को बंद करने और ठंडा करने के लिए। यह किफ़ायती भी है जो कि जिसका उपयोग विलवणीकरण और विनिर्माण आदि गतिविधियों के लिए किया जाता है। अब आता है कि इंटरनेशनल न्यूक्लियर लाइबिलिटी कन्वेंशन के बारे में। यह जो कन्वेंशन है इसके अंतर्गत Vienna convention on civil liability for nuclear damage उन्नीस सौ तिरसठ, convention on supplementary compensation for nuclear damage उन्नीस सौ संतानवे, Paris convention on third party liability in the field of nuclear energy उन्नीस सौ साठ, वियना कन्वेंशन और पेरिस कन्वेंशन के प्रावधानों को आगे बढ़ाने के लिए उन्नीस सौ अट्ठासी का ज्वाइंट प्रोटोकॉल।
पेरिस कन्वेंशन के लिए उन्नीस का ब्रूसेल सप्लीमेंट्री कन्वेंशन आता है। अब आता है नेक्स्ट नेट एनर्जी गेन के बारे में। हाल ही में अमेरिकी वैज्ञानिकों ने नाभिकीय संलयन अभिक्रिया को दूसरी बार नेट एनर्जी गेन प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की हुई है। चलिए तो जानते हैं नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया को कि इस प्रक्रिया के थ्रू जो नेट एनर्जी गेन को प्राप्त किया हुआ है। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि नाभिकीय संलयन होता क्या है। नाभिकीय संलयन एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें दो हल्के परमाणु नाभिक आपस में मिलकर एक भारी नाभिक परमाणु नाभिक का निर्माण करते हैं। इसके लिए बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है और संलयन अभिक्रिया पदार्थ की प्लाज्मा अवस्था में होती है और प्लाज्मा जो होता है वह गर्म और आवेशित गैस है जो धनात्मक आयनों और तथा मुक्ति गति वाले मुक्त गति वाले इलेक्ट्रॉन से बना होता है। इसमें जो विखंडन होता है, विखंडन की जो प्रक्रिया है इस तरीके से है कि इसमें एक बड़ा परमाणु दो या दो से अधिक छोटे परमाणुओं में विभाजित हो जाता है और संलयन इस तरीके से होता है कि इसमें दो या दो से अधिक परमाणु एक हल्के परमाणु से जुड़कर बड़े परमाणु का निर्माण करते हैं। तो इस तरीके से यह प्रक्रिया है जिसमें ईंधन के प्रकार में आता है यूरेनियम या प्लूटोनियम, हाइड्रोजन होता है। उत्पाद में प्रयुक्त परमाणु ईंधन और हीलियम का उपयोग होता है। तो ये इस तरीके की नाभिकीय विखंडन और परमाणु नाभिकीय संलयन की एक प्रक्रिया है। परमाणु संलयन की इम्पोर्टेंस को देखा जाए तो इसके अंतर्गत आता है कि यह विद्युत ये का स्वच्छ और सुरक्षित स्रोत है क्योंकि यह कोई ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन नहीं करता है और एक किलोग्राम संलयन ईंधन 10 मिलियन किलोग्राम जीवाश्म ईंधन जितनी ऊर्जा प्रदान करता है और संलयन के लिए कच्चा माल हाइड्रोजन होता है जो कि यह प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है। अब आता है कि energy gain, net energy gain आखिर होता क्या है जिसके कारण नाभिकीय संलयन प्रक्रिया के द्वारा इसे उत्पन्न किया गया है कि जो नेट एनर्जी गेन है वह नाभिकीय संलयन से वाणिज्यिक ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए नेट एनर्जी गेन का होना जरूरी होता है। मतलब कि नाभिकीय संलयन अभिक्रिया में जितनी ऊर्जा की खपत होगी उतनी ही शोधकर्ताओं को उससे अधिक ऊर्जा का उत्पादन करना होगा। मतलब कि जितनी खपत होगी उससे ज़्यादा उत्पादन करना होगा, इसके संदर्भ में आएगा। भारत संलयन रिएक्टर में एनईजी मतलब कि नेट एनर्जी गेन प्रदर्शित करने के लिए इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट रिएक्टर परियोजना का हिस्सा है और भारत ने स्वयं भी अपने स्वदेशी टोकामक आदित्य और अर्ध स्वदेशी स्टेडी स्टेट सुपरकंडक्टिंग टोकामक का निर्माण किया हुआ है। आईटीईआर के बारे में कि इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट रिएक्टर क्या है, इसका उद्देश्य जो है वह नाभिकीय ऊर्जा को ऊर्जा के स्वच्छ हरित स्रोत के रूप में स्थापित करना है, जिसमें भारत, अमेरिका, रूस, यूरोपीय संघ सहित 35 देशों के सहयोग से फ्रांस भी इसमें स्थापित किया जा रहा है। इसका लक्ष्य दुनिया में सबसे बड़े टोकामक का निर्माण करना है और टोकामक जो है वह एक चुंबकीय संलयन उपकरण होता है जिसका उपयोग संलयन ऊर्जा की क्षमताओं को दोहन करने के लिए डिजाइन किया गया और टोकामक सूर्य तथा तारों की ऊर्जा देने वाले सिद्धांत पर आधारित होता है। अब आते हैं कुछ घटनाक्रम संबंधित हैं, जिसमें पहला घटनाक्रम आता है जूलियस रॉबर्ट ओपनहाइमर के बारे में, जो कि 1904 से उन्नीस सौ सड़सठ में का यह घटनाक्रम। यह एक प्रसिद्ध भौतिकी विज्ञानी थे। उन्होंने मैनहट्टन प्रोजेक्ट की सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और मैनहट्टन प्रोजेक्ट द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान एक कार्यात्मक परमाणु हथियार विकसित करने के लिए अमेरिकी नेतृत्व वाले प्रयास का कूटनाम है और इसे पहले परमाणु बम के निर्माण में मदद मिली है और यह परमाणु बम के जनक के रूप में भी इन्हें जाना जाता है। फिर आता है जे टी सिक्सटी एस ए, जो कि प्रायोगिक नाभिकीय संलयन रिएक्टर है। यह दुनिया के सबसे बड़े प्रायोगिक नाभिकीय संलयन रिएक्टर जापान में इसका उद्घाटन किया गया और यह यूरोपीय संघ और जापान की एक संयुक्त पहल है, जिसका उद्देश्य I T E R अनुसंधान के सहयोग करते हुए नाभिकीय संलयन ऊर्जा के विकास में योगदान देना होता है। अब आता है काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र के बारे में। काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र गुजरात में देश के पहले स्वदेशी 700 क्षमता वाले काकरापारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र थ्री का परिचालन शुरू हुआ है। चलिए तो जानते हैं कि इसके थ्री के संदर्भ में आया हुआ है, मतलब कि ये तीन तीसरा है, तो इसके अंतर्गत जो आपका पहला दूसरा चरण है उनके बारे में भी साथ में समझते हैं। हाल ही में के पी के ए पी पी थ्री देश का सबसे बड़ा स्वदेशी रूप से विकसित परमाणु ऊर्जा रिएक्टर, इसे nuclear power corporation of limited द्वारा विकसित किया गया है और यह परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत एक उपक्रम आता है। के ए पी पी थ्री मतलब कि ये जो आपके जो विभाग होता है वह एक संस्था होती है, जैसे कि nuclear power corporation of limited है, तो उसके अंतर्गत अलग-अलग विभाग डिवाइड कर दिए जाते हैं कि उसमें जो भी स्पेसिफिक जिस चीज़ से रिलेटेड होता है उसके लिए एक अलग से विभाग होता है, तो उसका जो कार्य होता है तो उसी विभाग के अंतर्गत किया जाता है। और ये विभाग जो होता है वह संबद्ध किससे होता है, जो उसकी हेड ऑफ मतलब हेड ऑफ कंपनी हो या फिर कोई जैसे संसद की समिति बन रही है, संसद की समिति बनती है तो कुछ उप समितियाँ होती हैं, तो एक एक सीक्वेंस में चीज़ें चलती हैं कि अलग-अलग विभागों को अलग-अलग डिवाइड करके बना दिया जाता है, क्योंकि कार्य को बेहतर तरीके से करने के लिए अगर अलग से एक विभाग नियुक्त किया दिया जाता है तो उस कार्य को काफ़ी इफिशियंट तरीके से कर लिया जाता है। और कनेक्टेड होता है मेन, क्योंकि कोई मंत्रालय है तो मंत्रालय के अंतर्गत कुछ अलग-अलग डिवाइड करके विभाग भी बताए दिए जाते हैं। उसी तरीके से nuclear power corporation of India limited है, इसके द्वारा तो इसे निर्मित किया गया, लेकिन यह परमाणु ऊर्जा विभाग का एक उपक्रम है, तो इस तरीके से आता है। के ए पी पी थ्री दाब युक्त भारी जल रिएक्टर का स्वदेशी रूप से विकसित बड़ा संस्करण भी है। इस संयंत्र को 2020 में अपनी प्रथम क्रिटिकलिटी हासिल कर ली है और यह संयंत्र क्रिटिकलिटी प्राप्त करने पर प्रत्येक विखंडन घटना इतनी पर्याप्त संख्या से न्यूट्रॉन रिलीज करती है जहां चालू श्रृंखला अभिक्रियाओं को जारी किया जाता है और प्राकृतिक यूरेनियम को ईंधन के रूप में और भारी जल मंदक के रूप में उपयोग किया जाता है। इसी से जुड़े हुए कुछ विकास में के ए पी पी फोर की क्रिटिकलिटी हासिल भी कर ली है और इसके लिए स्थापित किए जा रहे 700 मेगावाट की 16 स्वदेशी पी एच डब्ल्यू आर श्रृंखला में यह दूसरा आता है। अब आता है इसके अंतर्गत देखते हैं कि इसके चरण फर्स्ट और सेकंड को कि परमाणु ऊर्जा के संदर्भ में इसे तीन चरणों में परमाणु कार्यक्रम के दूसरे चरण में है कि भारत में तीन चरण वाला परमाणु कार्यक्रम है और होमी भाभा ने देश में यूरेनियम संसाधन के सीमित भंडारण को देखते हुए तीन चरणों वाले परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम की परिकल्पना की थी, जिसमें चरण फर्स्ट के अंतर्गत आया था कि इसमें भारी जल रिएक्टर को प्राकृतिक यूरेनियम ईंधन का उपयोग करते हैं और प्लूटोनियम का उत्पादन करते हैं। प्राकृतिक यूरेनियम में के अंतर्गत आता है जिसमें विद्युत को 0.8 कैपेसिटी फैक्टर और 100 गीगावाट पॉइंट फोर टी वाई के अंतर्गत ही आता है। इस तरह से जो चरण सेकंड है जो कि ईंधन के रूप में प्लूटोनियम और प्राकृतिक यूरेनियम के मिश्रण का उपयोग किया जाता है। थोरियम को यू टू थ्री थ्री में परिवर्तित करने के लिए ईंधन चक्र में शामिल किया जाता है। और चरण थ्री जो होता है इनमें रिएक्टर में ईंधन के रूप में थोरियम यूरेनियम के मिश्रण का उपयोग किया जाता है और थोरियम यू टू थ्री थ्री में परिवर्तित हो जाता है जो कि रिएक्टर की शक्ति प्रदान करता है। तो इसके अंतर्गत ही प्रमुख चरण आते हैं। अब आता है यूरेनियम संवर्धन के बारे में कि यूरेनियम संवर्धन जो है वह अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की रिपोर्ट के अनुसार इसमें ईरान ने नियर वेपन ग्रेड यूरेनियम के भंडारण में बढ़ोतरी हुई है। इसका तात्पर्य यह है कि यह यूरेनियम 235 को 90% से अधिक संवर्धित कर लिया गया। यूरेनियम का संवर्धन जो है वह खनन के लिए उपयोगी परमाणु ईंधन बनाने की एक प्रक्रिया है जो कि प्राकृतिक यूरेनियम में यू दो सौ पैंतीस का प्रतिशत बढ़ाया जाता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है यूरेनियम 241 के बारे में जो कि पहले से अज्ञात यूरेनियम की एक समस्थान, समस्थानिक यूरेनियम 241 की खोज की गई है जिसकी परमाणु संख्या 92 है और द्रव्यमान संख्या 241 है। यूरेनियम एक प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला रेडियोधर्मी तत्व होता है और यह हाल्फ लाइफ टाइम 40 मिनट का भी हो सकता है, इसके अंतर्गत आता है। एडवांस लिक्विड प्रोसेस सिस्टम के बारे में जो कि जापान के फुकुशिमा दाइची परमाणु ऊर्जा स्टेशन में संग्रहित रेडियोधर्मी संदूषित जल को एडवांस लिक्विड प्रोसेसिंग सिस्टम के माध्यम से उपचार के बाद प्रशांत महासागर में छोड़ दिया गया और यह एक पंपिंग और फिल्ट्रेशन प्रणाली है जिसमें संदूषित जल से रेडियो न्यूक्लाइड को हटाने के लिए रासायनिक अभिक्रियाओं की एक श्रृंखला का उपयोग किया जाता है, इसके अंतर्गत आता है। अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के अंतर्गत पहली आती है इलेक्ट्रिक वाहन से ग्रिड चार्जिंग में, जो कि केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण ने इलेक्ट्रिक वाहन से ग्रिड चार्जिंग को बढ़ावा देने के लिए बैटरी मानकीकरण का प्रस्ताव प्रस्तुत किया। इलेक्ट्रिक वाहन स्मार्ट चार्जिंग के माध्यम से सेवाएं प्रदान करता है और यह स्मार्ट चार्जिंग मुख्य रूप से द्विदिशी और चार्जिंग अर्थात वाहन से ग्रिड चार्जिंग शामिल होती है, जो कि कभी कभी रिवर्स चार्जिंग भी कहा जाता है। यह जो केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण की स्थापना जो है उसे विद्युत आपूर्ति अधिनियम 1948 के तहत की गई थी और यह विद्युत अधिनियम 2003 के तहत सौंपे गए कार्यों को संपन्न करता है, जिसमें विद्युत अधिनियम 2003 को विद्युत आपूर्ति अधिनियम 1948 के तहत इसे लागू किया गया। तो यह भी एक सीक्वेंस बेस पे है कि यह विद्युत अधिनियम जो है इसे विद्युत आपूर्ति अधिनियम 1948 के तहत 2003 को गठित किया गया। 2003 वाला जो विद्युत अधिनियम है उसके अंतर्गत इसमें जो कार्य सौंपे गए हैं उस कार्यों को यह संपन्न करता है। और हाल ही में क्या हुआ है कि इलेक्ट्रिक वाहन से ग्रिड चार्जिंग को बढ़ावा देने के लिए बैटरी मानकीकरण का प्रस्ताव केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। अब आता है व्हीकल टू ग्रिड। इसमें इस तरीके से यह व्हीकल टू ग्रिड की एक प्रक्रिया चलती है। नेक्स्ट आता है विखंडन मोलिब्डेनम 99 के बारे में कि हाल ही में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के ट्राम्बे परिसर में स्थित मोलिब्डेनम 99 उत्पादन सुविधा केंद्र का उद्घाटन किया गया है। मोलिब्डेनम 99 के बारे में यह ट्रेकिसियम 99 एम का एक मूल समस्थानिक है। यह एक अल्पकालिक गामा उत्सर्जक समस्थानिक है। यह टी सी 99 एम का उपयोग रोग का पता लगाने और अंगों का संरचना और उनके कार्य के अध्ययन करने के लिए किया जाता है। यह रासायनिक रूप से छोटे अणु और लिगेंड्स और प्रोटीन के रूप में एकत्रित किए जाते हैं और यह परमाणु चिकित्सा प्रणालियों के उपयोग के लिए विशेष है। अब आता है डायरेक्ट मेथेनॉल फ्यूल सेल, जो कि जब कोबाल्ट और प्लेटिनम की मिश्र धातु को मैंगनीज के साथ मिला दिया जाता है तो इसे डायरेक्ट मेथेनॉल फ्यूल सेल कहा जाता है, जो कि एक प्रभावी उत्प्रेरक के रूप में पाया जाता है। यह प्रभावी उत्प्रेरक के संदर्भ में इसे विद्युत रासायनिक ऊर्जा को रूपांतरित करने का एक उपकरण होता है, जो कि तरल मेथेनॉल को रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। और डायरेक्ट मेथेनॉल फ्यूल सेल जो होता है वह उच्च ऊर्जा घनत्व, ऊर्जा दक्षता, कम परिचालन तापमान और इनका परिचालन भी अधिक सुरक्षित है क्योंकि यह तरल ईंधन पर आधारित होती है और इसका उपयोग छोटे वाहनों के लिए वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत, mobile phone, digital camera, laptop और अन्य छोटे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के लिए बैटरी चार्जर के रूप में उपयोग किया जा सकता है, इसके अंतर्गत आता है। यहाँ पर आपका फिफ्थ टॉपिक फिनिश होता है। तो ये आपका फिफ्थ टॉपिक है। अब आता है सिक्स टॉपिक। सिक्स में नंबर पर जो टॉपिक आता है स्वास्थ्य रक्षा के बारे में। रक्षा के संदर्भ में पहला आता है S four hundred air defence missile system. Reports के अनुसार भारतीय वायुसेना ने चीन और पाकिस्तान से लगी सीमाओं को S four hundred missile units की तैनाती की है। एस फोर हंड्रेड जो है वह दुनिया की सबसे अत्याधुनिक वायु रक्षा प्रणालियों में से एक है। यह एक लंबी दूरी की सतह से हवा मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है जिसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। इसे रूसी सरकार के स्वामित्व वाले उपक्रम में विकसित किया गया है और इसमें ड्रोन, मिसाइल, रॉकेट और यहाँ तक कि लड़ाकू जेट सहित लगभग सभी प्रकार के हवाई हमलों के खिलाफ सुरक्षा कवच का प्रदान करने की क्षमता है।
भारत में वायु रक्षा प्रणालियों के अंतर्गत जानते हैं कौन कौन सी वायु रक्षा प्रणालियां हैं। पहली आती है very short range air defence system, जो कि चौथी पीढ़ी की man portable air defence system है। पृथ्वी वायु रक्षा प्रणाली जो कि इसकी रेंज 300 से 2000 किलोमीटर है। उन्नत वायु रक्षा प्रणाली जिसकी रेंज 150 से 200 किलोमीटर है। आकाश अस्त्र प्रणाली जो कि कम दूरी की सतह से हवा पार करने वाली मिसाइल प्रणाली है, जो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के रूप में इसे डिजाइन और विकसित किया गया। एस फोर हंड्रेड मिसाइल की मुख्य विशेषताओं के बारे में, जिसमें पहली आती है कि इस प्रणाली में ए, कुछ शामिल है, जैसे कि कमांड और कंट्रोलिंग सिस्टम, स्वचालित ट्रेनिंग और ट्रैकिंग और टारगेटिंग सिस्टम, लॉन्चर और सहायक वाहन आते हैं। इनकी अपनी अलग रडार प्रणालियाँ हैं, जिसमें 400 किलोमीटर की दूरी के हवाई लक्ष्यों का पता लग सकता है और ये उल्लेखनीय रूप से इसकी सर्विलांस क्षमता से 600 किलोमीटर तक होती है और 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर यह लक्ष्य का वार कर सकते हैं। अब आता है प्रोजेक्ट कुशा के बारे में। भारत 2028 से 2029 तक अपनी लंबी दूरी की सतह से हवा मार करने वाली रक्षा प्रणाली तैनात करने की तैयारी कर रहा है। प्रोजेक्ट कुशा के बारे में इस परियोजना को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के तहत डिजाइन किया गया है और इसे स्टील्थ फाइटर्स, विमान, ड्रोन और क्रूज मिसाइल जैसे हवाई खतरों का पता लगाने और उसे नष्ट करने के लिए डिजाइन किया जाएगा। विश्व के अन्य एयर डिफेंस सिस्टम के बारे में पहला आता है अमेरिकी एयर डिफेंस सिस्टम, जो कि terminal high altitude area defence है, जिसमें संयुक्त राज्य अमेरिका की एकल आयामी मिसाइल प्रणाली के अंतर्गत यह आता है, क्योंकि यह 150 से 200 किलोमीटर की दूरी तक केवल एक ही मिसाइल दाग सकती है और इसके अलावा यह लड़ाकू जेट को इंटरसेप्ट नहीं कर सकती है। संयुक्त राष्ट्र की पैट्रियट एडवांस कैपेबिलिटी थ्री, जो कि 180 किलोमीटर की रेंज हवाई लक्ष्य को भेदने की क्षमता रखती है। National advance surface to air missile system, जो कि एक अत्यधिक अनुकूलन योग्य युद्ध सक्षम मध्यम रेंज की वायु रक्षा प्रणाली होती है। अब आता है आयरन डोम सिस्टम, जो कि इजरायल की सबसे उन्नत कम दूरी की कमी की तथा जमीन से हवा में मार करने वाली वायु रक्षा प्रणाली होती है। यह प्रणाली एक डिटेक्शन और ट्रैकिंग रडार है, जो कि एक यंत्र प्रबंध, युद्ध प्रबंधन और हथियार नियंत्रण प्रणाली के और तथा तामीर इंटरसेप्टर मिसाइलें होती हैं। अब आता है डेविड स्लिंग वायु रक्षा प्रणाली, जो कि इजरायल ने हमास को रॉकेट को रोकने के लिए डेविड स्लिंग वायु रक्षा प्रणाली का उपयोग किया। यह प्रणाली एक मिसाइल फायरिंग यूनिट, एक फायर कंट्रोल, युद्ध प्रबंधन स्टेशन और इंटरसेप्टर इसमें शामिल होता है। यूरोपियन स्काई शील्ड इनिशिएटिव, यह जो इनिशिएटिव है इसे ऑस्ट्रिया और स्विट्जरलैंड इसमें शामिल हो गए और इसका लक्ष्य नाटो की एकीकृत वायु और मिसाइल रक्षा को मजबूत करने के लिए एक यूरोपीय वायु और मिसाइल रक्षा प्रणाली की स्थापित किया गया।
हाइपरसोनिक मिसाइल जो कि ईरान में स्वदेशी निर्मित अपनी पहले हाइपरसोनिक मिसाइल फतेह का अनावरण किया है। इस मिसाइल की मारक क्षमता 1400 किलोमीटर होती है। हाइपरसोनिक मिसाइल के बारे में कि यह एक ऐसी हथियार प्रणाली है जो कि ध्वनि की गति से भी पाँच गुना तेज मैक फाइव रफ्तार से तेज उड़ान भरती है। हाइपरसोनिक मिसाइलें पारंपरिक बैलिस्टिक मिसाइलों की तुलना में बहुत कम ऊंचाई पर उड़ान भरने में होती हैं। हाइपरसोनिक हथियार के दो प्रकार होते हैं, पहला आता है हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल, दूसरा आता है hypersonic cruise missile. Hypersonic glide vehicle जो है वह निर्धारित लक्ष्य की ओर लॉन्च होने के पूर्व एक पारंपरिक रॉकेट के माध्यम से पहले वायुमंडल में प्रवेश करती है, उसके बाद ग्लाइड व्हीकल रॉकेट से अलग होकर इच्छित लक्ष्य की ओर अति तीव्र गति से आगे बढ़ती है। फिर आता है हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल, जिसका लक्ष्य हो लक्ष्य हो जाने निर्धारित हो जाने के बाद यह मिसाइल उस दिशा में air breathing high speed engine और या स्क्रैमजेट द्वारा संचालित होती है। हाइपरसोनिक हथियारों के लाभ के बारे में देखा जाए तो पहला आता है कि इसमें हाइपरसोनिक हथियार केवल गतिज ऊर्जा यानी कि गति से प्राप्त ऊर्जा का उपयोग भूमिगत क्षेत्रों के आसान लक्ष्यों को नष्ट करने हेतु करते हैं। ये मिसाइलें सुदूर रक्षित या टाइम क्रिटिकल खतरों के खिलाफ जवाबी व लॉन्ग रेंज लॉन्ग रेंज हमले करती हैं और इनकी उच्च गति परिवर्तनशीलता की क्षमता के चलते इनका पता लगाना कठिन होता है। भारत की स्थिति में देखा जाए तो ये भारत अपने hypersonic technology demonstrator vehicle programme के तहत मैक सिक्स स्क्रैमजेट इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण करती है और हाल ही में रूस ने यूक्रेन पर हमले कर पहली बार एडवांस हाइपरसोनिक मिसाइल जिरकॉन का इस्तेमाल किया हुआ है। इससे संबंधित तथ्यों में आता है एंडो एटमॉस्फेरिक इंटरसेप्टर मिसाइल के बारे में। डीआरडीओ ने समुद्र आधारित एंडो एटमॉस्फेरिक इंटरसेप्टर मिसाइल का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया। इस मिसाइल का उपयोग शत्रुतापूर्ण उपयोग बैलिस्टिक मिसाइल के खतरे के निपटान के लिए किया जाएगा। बैलिस्टिक मिसाइल अपनी उड़ान तथा बैलिस्टिक प्रक्षेप वक्र का अनुसरण करती है। तो ये इसका ये प्रक्षेपण बिंदु होता है, इसमें इस तरीके से ये बैलिस्टिक मिसाइल को लक्ष्य निर्धारित किया जाता है, जो कि यहाँ पर ये बाह्य अंतरिक्ष वायुमंडल है और यहाँ पर हाइपरसोनिक बूस्ट ग्लाइड व्हीकल होता है और ये हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल और ये इसकी रेंज को निर्धारित करने के लिए एक पॉइंट बनाया जाता है कि यहाँ इसको प्रक्षेपित इस तरीके से किया गया। अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइलें जो हैं वह 5500 किलोमीटर से अधिक की इनकी रेंज होती है और यह पृथ्वी के वायुमंडल के बाहर जाकर या पुनः वायुमंडल में प्रवेश करने का लक्ष्य पर हमला करती हैं। और वहीं जो क्रूज मिसाइल होती हैं वह स्वचालित निर्देशित यान होती है और अधिकतर उड़ान पथ के वायुगत के उत्थान के माध्यम से उड़ान बनाए रखती हैं। सुर्खियों में रही मिसाइलें जैसे पहली आती है प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल। यह मिसाइल जो है वह भारत में प्रलय मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है, जिसे डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया है। इसकी रेंज 150 से 500 किलोमीटर दूरी तक मार करने वाली शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है। यह सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है, जिसमें 500 से 1000 किलोग्राम का भार ले जाते हैं और यह ठोस ईंधन प्रणोदक होता है जो कि पृथ्वी डिफेंस व्हीकल पर आधारित है। अस्त्र मिसाइल, जो कि हल्के लड़ाकू विमान तेजस से अस्त्र मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया। यह मिसाइल डीआरडीओ ने स्वदेशी रूप से विकसित की है और इस मिसाइल को बियॉन्ड विजुअल रेंज वाली है, हवा से हवा में मार करने के लिए सक्षम है। यह सभी मौसमों और तथा दिन एवं रात में भी कार्य करने की क्षमता से युक्त होती है। इसकी रेंज एम के फर्स्ट संस्करण में 80 से 110 किलोमीटर और एम के टू संस्करण में 160 किलोमीटर होती है। अब आता है Spike non line of sight या एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल। यह भारतीय वायुसेना को Israel Spike non line of sight anti tank guided missile प्राप्त होते हैं। स्पाइक एनएलओएस रूसी मूल के M I seventeen V five helicopter के एक बेड़े के साथ एकीकृत किया जाएगा और यह मिसाइल जो है वह स्पाइक मिसाइलों की एक छठी पीढ़ी होती है जो कि पहाड़ों के पीछे छिपे शत्रु के ठिकाने लगाने में नष्ट करने में सक्षम है और इसकी मारक क्षमता 30 किलोमीटर होती है और यह हल्की और दागो और भूल जाओ के सिद्धांत पर आधारित होती है और यह इलेक्ट्रो ऑप्टिकल या फाइबर ऑप्टिक प्रौद्योगिकियों का इसमें उपयोग किया जाता है। अब आता है सुर्खियों में रहे ड्रोन, एयरक्राफ्ट या सबमरीन के बारे में। पहले नंबर पर आते हैं ड्रोन, जो कि मानव रहित हवाई वाहन है, जिसमें आता है tactical airborne platform for aerial surveillance beyond horizon 201। यह जो है भारतीय नौसेना और डीआरडीओ ने दूरस्थ स्टेशन सीआईएनएस सुभद्रा पर तापस यूएवी की कमांड व नियंत्रण क्षमताओं का सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया है। तापस बी एच टू जीरो वन यह स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है, जो कि मीडियम एल्टीट्यूड लॉन्ग एंडुरेंस या मेल मानव रहित हवाई वाहन है और इसके लिए रुस्तम सेकंड नाम जाना जाता है। इसे बेंगलुरु स्थित एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट के द्वारा विकसित किया गया। दूसरा आता है autonomous flying wing technology demonstrator के बारे में। इसे भी डीआरडीओ के द्वारा सफल परीक्षण किया गया। यह एक प्रकार का उच्च गति वाला फ्लाइंग विंग युक्त मानव रहित हवाई वाहन है, जिसे टेललेस कॉन्फ़िगरेशन वाला फिक्स विंग है, जो कि एक विंग आधारित विमान है। यह मुख्य विंग में पेलोड रखने और ईंधन स्टोर करने की जगह इसमें होती है और इसे डीआरडीओ के वैमानिकी विकास प्रतिष्ठान के द्वारा डिजाइन किया गया है। इसकी इम्पोर्टेंस को देखा जाए तो यह ग्राउंड रडार या अवसंरचना या पायलट की आवश्यकता के बिना सर्वेक्षण किए गए निर्देशांकों के साथ किसी भी रनवे के टेक ऑफ या वहां लैंडिंग कर सकता है और इसके लिए GPS aided geo augmentation navigation का उपयोग या गगन का उपयोग किया जाता है। अब आता है M Q nine B Reaper के बारे में। संयुक्त राज्य अमेरिका ने भारत के thirty one U S M Q nine B product Predator Reaper drone भेजने की बेचने की मंजूरी दी है। M Q nine B Reaper के बारे में यह उपग्रह की मदद से संचालित किया जाता है और ये बारे में एक बारे में तीस घंटे से अधिक समय तक उड़ान भर सकता है। इसे असैन्य विमानन के साथ सुरक्षित रूप से एकीकृत किया जाता है। यह संयुक्त बलों और असैन्य अधिकारियों को रियल टाइम आधार पर इनकी परिस्थितियों के बारे में प्राप्त होता है।
अब आता है विमान या हेलीकॉप्टर के बारे में, जिसमें पहला आता है M S sixty R Romeo helicopter. यह जो हेलीकॉप्टर है इसे भारतीय नौसेना को संयुक्त राज्य अमेरिका से छठा M S sixty R Romeo helicopter प्राप्त हुआ है। इसका निर्माण जो है वह लॉकहीड मार्टिन कॉरपोरेशन द्वारा किया गया और यह सभी मौसमी में उड़ान भरने वाला एक हेलीकॉप्टर है जो अत्याधुनिक वैमानिकी और सेंसर से लैस इसका किया गया। इसकी प्रमुख विशेषताओं में आता है कि यह एक बहुआयामी प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करता है। ध्रुव उन्नत हल्का हेलीकॉप्टर, जो कि सरकारी विनियामक संस्था के अनुसार ध्रुव हेलीकॉप्टर की सुरक्षा प्रणाली में अपग्रेड की आवश्यकता होती है और यह बहुभूमिका और बहु मिशन वाली नई पीढ़ी का हेलीकॉप्टर है जो कि सैन्य और असैन्य दोनों तरह की भूमिका निभाने में सक्षम है। यह हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किया गया है जो कि सभी मौसम परिचालित होने में सक्षम है और दो शक्ति इंजनों द्वारा संचालित होता है। अब आता है हल्का लड़ाकू विमान तेजस के बारे में। तेजस जो है वह भारतीय वायुसेना में सात साल की अवधि को पूरा कर लिया है। इसके बारे में किया है साढ़े चार पीढ़ी तथा फोर पॉइंट फाइव पीढ़ी या हर मौसम के लिए उपयुक्त या बहुउद्देशीय लड़ाकू विमान है। तेजस विमान आक्रामक हवाई सहायता, नज़दीक युद्धों को जमीनी हमले करने में सक्षम होता है और इसे वैमानिकी विकास प्रतिष्ठान के डिजाइन किया गया और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने इसे निर्मित किया। यह अपनी तरह का एक सबसे छोटा और हल्का विमान होता है जो कि उड़ान के दौरान ईंधन भरने के लिए सक्षम होता है। Are light impact compact helicopter Prachand के बारे में, यह इंडियन आर्मी ने स्वदेशी रूप से विकसित light compact helicopter Prachand helicopter में लगे रॉकेट्स और टरेंट गन्स का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। यह 2022 में इसे भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया और यह एक बहुउद्देशीय लड़ाकू हेलीकॉप्टर है जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा डिजाइन व विकसित किया गया और यह विश्व का एकमात्र लड़ाकू हेलीकॉप्टर है जो 5000 मीटर की ऊंचाई पर लैंड ऑफ टेक ऑफ दोनों कर सकता है। अब आते हैं पनडुब्बी या जहाज के बारे में, जिसमें पहला आता है प्रोजेक्ट 75 इंडिया के बारे में और कि यह पनडुब्बी कार्यक्रम है। इस परियोजना को पी सेवेंटी फाइव परियोजना की जगह शुरू किया गया, जिसे प्रोजेक्ट 75 इंडिया परियोजना को परियोजना पी सेवेंटी फाइव या प्रोजेक्ट 75 के तहत इसे शुरू किया गया। प्रोजेक्ट 75 इंडिया 30 वर्षीय पनडुब्बी निर्माण योजना का हिस्सा है जिसे 2030 में समाप्त होगी। यह प्रोजेक्ट 75 इंडिया में भारतीय बोलीदाता कंपनी को एक विदेशी सहयोग के साथ गठजोड़ करना आवश्यक है। प्रोजेक्ट 75 पनडुब्बियों की दो श्रेणियां हैं। एक श्रेणी में एक अन्य श्रेणी पी सेवेंटी फाइव आई है और यह विदेशी कंपनियों से ली गई तकनीक की मदद से स्वदेशी पनडुब्बी का निर्माण का एक हिस्सा है। और पी सेवेंटी फाइव इंडिया के तहत छः पनडुब्बियों का निर्माण किया जा चुका है या इसके अंतर्गत योजनाएं बनाई जा चुकी हैं, जो कि ये पनडुब्बियां बेहतर सेंसर, हथियारों और एयर इंडिपेंडेंट प्रोपेसल सिस्टम से युक्त होगी।
अब आता है आईएनएस इम्फाल के बारे में कि रक्षा मंत्रालय ने यार्ड 12706 इम्फाल युद्धपोत के क्रेस्ट का अनावरण किया। प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी के तहत बनाए जा रहे चार स्टील्थ गाइडेड मिसाइल विध्वंसों में से तीसरा है और प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी पिछले दशक में नौसेना में शामिल किए गए कोलकाता श्रेणी के विध्वंसों का का अनुवर्ती है और यह प्रोजेक्ट दो विध्वंसक पोत जिसमें आईएनएस विशाखापट्टनम और आईएनएस गोवा आता है। इसे भारतीय नौसेना के युद्ध पोत डिजाइन ब्यूरो ने डिजाइन किया है, जिसका निर्माण Mazagon dock ship builder limited ने इसका निर्माण किया है, जो कि एक शक्तिशाली और बहुउपयोगी प्लेटफॉर्म होता है। और हाल ही में महेंद्रगिरी युद्धपोत को कमीशन किया गया और प्रोजेक्ट सेवेंटीन ए नीलगिरी वर्ग का हिस्सा आता है। अब आता है अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों में धनुष आर्टिलरी गन के बारे में। यह जो गन है इसे Dhanush seventy one fifty five M millimetre लंबी तवा सेवेंटी फोर्टी फाइव कैलिबर वाली आर्टिलरी गन होती है। इसकी रेंज छत्तीस किलोमीटर है और इसे विशेष गोला बारूद से लैस होकर अड़तीस किलोमीटर की रेंज का प्रदर्शन किया गया। यह स्वदेशी रूप से विकसित लंबी दूरी की मारक क्षमता वाले पहली आर्टिलरी गन भी आती है। यह इनिशियल नेविगेशन आधारित साइटिंग सिस्टम ऑटो लेइंग की सुविधा से युक्त होती है। इसे ऑनवर्ड बैलिस्टिक कंप्यूटेशन भी लगा हुआ है। क्लस्टर बम के बारे में, इसे संयुक्त राज्य अमेरिका में नई सैन्य सहायता पैकेज के तहत यूक्रेन को क्लस्टर बमों की आपूर्ति का निर्णय लिया गया है। क्लस्टर बम ऐसे कनस्तर होते हैं जहां पर दस से लेकर सैकड़ों छोटे बम को ले जा सकता है और इसे सब म्यूनिशन कहा जाता है। इन कनस्तरों को विमान से गिराया जाता है और मिसाइल से लॉन्च किया जाता है या तोप, नौसैनिक गन या रॉकेट लॉन्चर से इसे दागा जाता है। नीराक्षी के बारे में, नीराक्षी जो है भारत का अपनी तरह का पहला ऑटोनॉमस अंडर वाटर व्हीकल नीराक्षी लॉन्च किया गया है। इसका उपयोग खदान का पता लगाने, खदानों को बंद करने और जल के नीचे सर्वेक्षण आदि के लिए किया जाता है। यह पानी के अंतर्गत चार घंटे तक रहता है और इसे तीन सौ मीटर की गहराई तक जा सकता है। इसे Garden Reach Shipment and Engineers Limited और एमएसएमई संस्था एरोस्पेस इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट लिमिटेड के सहयोग से विकसित किया जाता है। वर्णाद के बारे में, जो कि भारतीय नौसेना द्वारा लाइव वॉरहेड के साथ वर्णाद का समुद्र के भीतर स्थित लक्ष्य के विरुद्ध सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। यह पोत से प्रक्षेपित किया जाने वाले पनडुब्बी रोधी टारपीडो होता है, जिसे स्वदेशी रूप से तैयार और विकसित किया गया है और इसे डीआरडीओ के विजाग स्थित naval science and technology laboratory द्वारा डिजाइन और भारत डायनामिक लिमिटेड द्वारा इसे विकसित किया गया। अब आता है थर्मोबेरिक बम के बारे में। थर्मोबेरिक बम जो है यह एक मानवाधिकार समूह में भावनाओं के म्यांमार की सेना पर थर्मोबेरिक बम के उपयोग का आरोप लगाया। थर्मोबेरिक बम का उपयोग, थर्मोबेरिक बम को वैक्यूम और एरोसोल बम या एयर फ्यूल एयर एक्सप्लोसिव कहा जाता है। यह थर्मोबैरिक बम दो अलग अलग विस्फोटक चार्ज के लिए एक फ्यूल कंटेनर होता है। जब यह अपने लक्ष्य से टकराता है तो पहला विस्फोटक चार्ज कंटेनर को खोलता है और फ्यूल मिश्रण को व्यापक रूप से बादल के रूप में फैला देता है। तो इस तरीके से होता है। प्रोजेक्ट संजय के बारे में, जो कि थल सेना का प्रोजेक्ट संजय है, जो कि एक नई युद्ध क्षेत्र निगरानी प्रणाली बनाने का काम करती है। बीएसएस के तहत सभी युद्ध क्षेत्र के लिए निगरानी केंद्र बनाने का लक्ष्य है और यह प्रणाली हजारों सेंसर की एकीकृत करेगी और इससे सभी स्तरों पर कमांड और कार्मिकों को एकीकृत निगरानी तस्वीर प्रदान की जा सकेगी। इसके अतिरिक्त यह artillery combat command and control system के साथ एकीकृत करके सेंसर शूटिंग ग्रिड को पूर्ण करेगी। तो यहाँ पर यह टॉपिक फिनिश होता है। अब आता है नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें आती हैं अवार्ड्स और पुरस्कार। इसमें आता है सबसे पहले भौतिकी में नोबेल पुरस्कार 2023 के बारे में कि इसमें पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है। यह पुरस्कार इलेक्ट्रॉन की गति की का अध्ययन करने के लिए प्रकाश की एटो सेकेंड पल्सेस उत्पन्न करने वाली प्रयोगात्मक विधियों की खोज हेतु दिया गया। इसमें पियरे एगोस्टिनी, फेरेंक क्रोज और एनी एल हुइलियर को यह पुरस्कार दिया गया। एनी एल हुइलियर जो है वह भौतिकी में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पांचवी महिला बन गई है। अब आते हैं इलेक्ट्रॉनिकी गतिकी के बारे में, यह होती क्या है। इलेक्ट्रॉनिकी गतिकी जो है वह परमाणु और अणुओं के भीतर इलेक्ट्रॉन के व्यवहार एवं उनकी गति को इलेक्ट्रॉनिकी गतिकी कहा जाता है। परमाणु के अंदर गतिविधियां अत्यंत सूक्ष्म टाइम स्केल में घटित होती हैं। परमाणु एक सेकंड के एक अरबवें हिस्से के दस लाखवें हिस्से के रूप में गति कर सकती हैं, घूम सकती हैं और इस टाइम स्केल को फेमटो सेकंड भी कहा जाता है। इसकी खोज के सबसे पहले तक परमाणु के अंदर की गतिविधियों का अध्ययन अध्ययन जो है वह फेमटो सेकंड पल्सेस के जरिए किया जाता है। इलेक्ट्रॉन एटो सेकंड में गति करते हैं और इनका अध्ययन करना भी काफ़ी मुश्किल होता है। अब आता है कि प्रकाश के एंटो सेकंड पल्सेस को उत्पन्न करना के संदर्भ में कि यह एनी एल हुइलियर और उनके सहयोगियों ने नोबल गैस के माध्यम से अवरक्त लेजर प्रकाश को प्रवाहित किया और इसके परिणामस्वरूप कई अलग अलग ओवरटोन उत्पन्न हुए, जिसमें प्रकाश की सबसे छोटे टाइम स्केल की पल्सेस का निर्माण हुआ, जो सबसे पहले संभव नहीं था। अब आता है कि एटो सेकेंड के उपयोग के बारे में देखते हैं, जिसमें पहला तो आता है चिकित्सीय निदान में, जो कि इसकी सहायता से शरीर में किन्हीं विशेष अणुओं की उपस्थिति की जांच की जाती है। अल्ट्रा फास्ट, जो कि इलेक्ट्रॉनिकी का विकास होता है, जैसे उदाहरण के तौर पर इलेक्ट्रॉनिक उपकरण और स्पेक्ट्रोस्कोपी में। फिर आता है पदार्थ विज्ञान और इलेक्ट्रॉनिक और उत्प्रेरक जैसे क्षेत्रक में, जिसमें इलेक्ट्रॉनों का सटीक नियंत्रण होता है।
एटो सेकेंड में, जो कि मीट्रोलॉजी के अंतर्गत आता है, जिसमें समय निर्धारण की सटीकता में सुधार होता है। अब आता है रसायन विज्ञान में नोबेल प्राइज 2023 के बारे में। यह पुरस्कार क्वांटम डॉट्स की खोज और विकास के लिए दिया जाता है। इसके पुरस्कार विजेता Moungi G Bawendi, Louis E Brus और एलेक्सी एकिमोव आते हैं। क्वांटम डॉट्स के बारे में यह मानव निर्मित अर्धचालक कण होते हैं। इनका आकार सामान्यतः 10 नैनोमीटर से अधिक नहीं होता है। ये यूँ कहें तो यह क्वांटम डॉट्स ऐसे डॉट्स होते हैं या ऐसे नैनो पार्टिकल होते हैं जो आकार में छोटे होते हैं और इनका आकार उन्हीं गुणों पर निर्धारण किया जाता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है कि क्वांटम डॉट्स के गुण के बारे में कि यह क्वांटम प्रतिरोध को प्रदर्शित करती है। इनके अंतर्गत क्वांटम डॉट्स के ऑप्टिकल और ट्रांसपोर्ट संबंधी कई विशिष्ट गुण होते हैं। प्रतिदीप्त के संदर्भ में जो कि क्वांटम डॉट्स को किसी भी बाहरी विद्युत या प्रकाश विद्युत स्रोत में प्रदीप्त किया जाता है। ट्यूनेबल एमिशन, फोटोस्टेबिलिटी में, पदार्थ की विविधता में, बायोकॉम्पेटिबिलिटी के अंतर्गत आता है, जो कि कुछ डॉट्स को बायोकॉम्पेटिबिलिटी कहा जाता है और इसका अर्थ होता है कि इसका उपयोग जीवित कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाए बिना मानव का उपचार करना और जैविक अनुसंधान में किया जाता है। अब आता है नोबेल पुरस्कार विजेताओं के बारे में। तो 1980 के दशक में शुरुआत में एलेक्सी एकिमोव ने रंगीन कांच की साइज डिपेंड क्वांटम इम्पैक्ट उत्पन्न करने के लिए सफलता हासिल की थी। इसके कुछ साल बाद लुइस ई ब्रूस दुनिया के पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने किसी तरल पदार्थ में स्वतंत्र रूप से तैरते कणों को साइज इंडिपेंडेंट क्वांटम इम्पैक्ट को सिद्ध किया और उन्नीस सौ तिरानवे में मोंजी डी बावेंडी द्वारा अत्यंत विशिष्ट आकार प्रकाश संबंधी उच्च गुणवत्ता वाले क्वांटम डॉट्स बनाने के लिए एक तकनीक विकसित की गई थी। क्वांटम डॉट्स के उपयोग देखा जाए तो यह बायो इमेजिंग और मेडिसिन में है, जिसमें सेंसर्स, बायोलेवल आदि होता है। ऊर्जा में फोटोवोल्टिक सेल, सोलर कॉन्ट्रैक्ट आदि होते हैं। क्वांटम कंप्यूटिंग में क्यूबिट्स के रूप में कार्य करता है। अन्य में augmented reality, quantum dot, light emitting diode आदि का उपयोग किया जाता है। अब आता है फिजियोलॉजी या मेडिसिन में पुरस्कार 2023 के बारे में। इसके अंतर्गत आता है कि न्यूक्लियोसाइड बेस मॉडिफिकेशन से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण खोजों के लिए मेडिसिन में वर्ष 2013 में नोबेल पुरस्कार दिया गया। यह कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई में प्रभावी एम आर एन ए टीकों के विकास को संभव बनाता है। इसके पुरस्कार विजेता में आते हैं कैटलिन कारिको और ड्रू वीसमैन इसके अंतर्गत आते हैं। एम आर एन ए या मैसेंजर राइबो न्यूक्लिक एसिड के बारे में यह एक तरीके से डी एन ए में हमारे शरीर की सभी आनुवंशिक जानकारियों को संग्रहित करता है। एम आर एन ए इस आनुवंशिक जानकारी को निर्देशों को सेट के रूप में कोशिकाओं तक पहुंचाता है और इन निर्देशों के आधार पर ही कोशिकाएं प्रोटीन का निर्माण करती हैं। आर एन ए में चार न्यूक्लियोसाइड क्षार और बेस होते हैं और इन्हें संक्षिप्त रूप से एडिनिन, यूरेसिल, ग्वानिन और साइटोसिन के नाम से जाना जाता है। डीएनए में पाए जाने वाले Thyme adenine, thymine, guanine, cytosine के आनुवंशिक कोड भी अक्षर होते हैं। एन एम आर एन ए की जो कार्यप्रणाली होती है वह प्रयोगशाला में इनका निर्माण करके इसे बनाया जाता है तथा ये हमारी कोशिकाओं को निर्धारित प्रोटीन या प्रोटीन के खंड के रूप में निर्माण करने के लिए उत्प्रेरित करती है और यह प्रोटीन के चलते हमारे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली की जवाबी कार्यवाही के लिए सक्रिय होती है और यह प्रतिरक्षा प्रणाली की यह जवाबी कार्यवाही जो कि एक एंटीबॉडी का निर्माण करती है जो हमें तुरंत बीमार होने से बचाने में मदद करती है। एमआरएनए के टीकों के विकास करने का तेजी से अवसर दिया जा रहा है कि जिसके अंतर्गत कुछ प्रमुख चुनौतियां भी मौजूद हैं और नोबेल पुरस्कार विजेता भी इन चुनौतियों को खोजने में, समाधान खोजने में लगे हुए हैं। नोबेल पुरस्कार विजेताओं के कार्य को देखा जाए तो इसमें एमआरएनए के टीकों से संबंधित चिंताओं को समझाएं, जिसमें इन विट्रो ट्रांसक्राइब्ड एमआरएनए टीकों से जुड़ी समस्याएं जैसे अस्थिरता, इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन और कोशिकाओं ऊतक में अप्रभावी प्रोटीन का निर्माण होना है। अलग अलग रिएक्शन के कारण स्तनधारी एमआरएनए कोशिकाओं से प्राप्त एमआरएनए को सब शरीर में प्रवेश कराया जाता है तो उससे रासायनिक परिवर्तन होता है, जिसके कारण शरीर में इनके विरुद्ध कोई प्रतिक्रिया उत्पन्न नहीं होती और इसके विपरीत जब संश्लेषित एमआरएनए शरीर में प्रवेश कराया जाता है तो वह अपरिवर्तित रहता है। अब आता है कि नोबेल पुरस्कार विजेताओं की खोज के इम्पोर्टेंस के बारे में, जिसमें समाज के संदर्भ में देखा जाए तो कारिकी और बीचमैन को पता था कि स्तनधारी कोशिकाओं से प्राप्त आरएनए में न्यूक्लियोसाइड के बेस अक्सर रासायनिक रूप में परिवर्तित होते रहते हैं, जिनकी परिकल्पना उन्होंने परिकल्पना को परिवर्तित होने के क्षार या बेस की प्रयोगशाला में निर्मित इन विट्रो की अनुपस्थिति में इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन की व्याख्या कर सकती है। परीक्षण के दौरान उन्होंने क्षार में विशिष्ट रासायनिक परिवर्तन के एमआरएनए में कई वेरिएंट तैयार किए थे, जो कि उन्होंने एमआरएनए को उनके एक एक करके डेंड्राइट कोशिकाओं का डिलीवर किया और इनका परिणाम परिणाम था कि यह एमआरएनए क्षारों में परिवर्तन किया गया तो इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन लगभग समाप्त हो गया होगा। खोज के विभिन्न क्षेत्रों के उपयोग में देखा जाए तो इनका उपयोग तेजी से वैक्सीन बनाने और व्यापक उपयोग के लिए होता है, जैसे उदाहरण के लिए पी फाइजर या बायो बायोएनटेक और मॉडर्ना द्वारा विकसित एमआरएनए टीके हैं। अब आते हैं भारत में कोविड से संबंधित प्रमुख वैक्सीन के बारे में। जायकोव जो कि दुनिया की पहली और भारत में स्वदेशी रूप से विकसित डीएनए वैक्सीन है। कोर्बेवैक्स टीम इस जो कि भारत की पहली प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन है। जेमकोवैक जो कि दुनिया की पहली और भारत की स्वदेशी रूप से विकसित एमआरएनए वैक्सीन है और इनकोवैक जो कि विश्व की पहली और भारत की स्वदेशी रूप से विकसित इंट्रोजेनिक व कोविड नाइन्टीन वैक्सीन आती है। अब आता है कि इस क्षेत्र से जुड़े अन्य घटनाक्रम जिसमें माइक्रो आरएनए के बारे में।
इन शब्दावलियों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे एमआरएनए से तो यूपीएससी में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, एम आर एन ए और डीएनए से भी हमेशा क्वेश्चन आते ही हैं। एमआरएनए से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। ये नई शब्दावली है कि एम आई आर एन ए या माइक्रो आर एन ए। ये आर एन ए जो होता है कि यह हालिया अध्ययन से पता चला है कि लेट सेवन नामक M I R N A cancer से लड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। एम आई आर एन ए छोटे और अत्यंत संरक्षित गैर कोडेड आर एन ए अणु होते हैं और ये प्रोटीन उत्पादन को रोकने में लक्षित एम आर एन ए को निष्क्रिय जीन एक्सप्रेशन को नियंत्रित करते हैं। जीन एक्सप्रेशन एक ऐसी प्रक्रिया होती है जो कि जीन में एनकोड की गई कार्य जानकारी को कार्य को बदलने के लिए किया जाता है। यह मनुष्यों सहित अधिकतर यूक्रियोटिक्स के पाए जाते हैं और एम आई आर एन ए मानव जीनोम का एक से पाँच प्रतिशत हिस्सा होते हैं और ये कम से कम तीस प्रतिशत प्रोटीन कोडेड करने वाले जीन्स को नियंत्रित करते हैं। अब आता है इम्यूनो इम्प्रिंटिंग के बारे में। यह जो है वह सार्स कोव टू के प्रति रोगी की एंटीबॉडी प्रतिक्रियाओं में इम्यून इम्प्रिंटिंग की घटना को समझने के लिए एक अध्ययन किया गया है। इम्यूनो इम्प्रिंटिंग शरीर के संक्रमण और टीकाकरण के माध्यम से रोगजनक के पहले संस्करण के आधार पर अपनी प्रतिरक्षा प्रक्रिया को दोहराने की प्रवृत्ति होती है और ऐसा तब होता है जब प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया का सामना एक ही रोगजनक के नए और छोटे प्रकार अलग प्रकार से होता है। आरएनए इंटरफेरेंस के बारे में या आरएनए आई के बारे में, जो कि एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, इसके द्वारा कोशिकाएं उत्कृष्ट विशिष्टता के साथ मैसेंजर आरएनए को पहचानने के लिए छोटे डबल स्टैंडर्ड आरएनए का उपयोग करती हैं और यह एंजाइमेटिक विखंडन को संभव बनाती है, इससे प्रोटीन में बदलने में रोकती है और ये जीन की कार्यप्रणाली को भी रोकती है। यहाँ पर ये वाला टॉपिक भी फिनिश होता है। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है विविध या मिसलेनियस के बारे में, जिसमें पहला आता है दुर्लभ हिग्स बोसोन का क्षय के बारे में कि हाल ही में लार्ज हैड्रन कोलाइडर का संचालन European Organisation for Nuclear Research के वैज्ञानिक कर रहे हैं। हाल ही में लार्ज हैड्रन कोलाइडर में किए गए जा रहे प्रयोग के दौरान एक दुर्लभ प्रक्रिया का पहला प्रमाण मिला है और यह प्रक्रिया हिग्स बोसोन का क्षय जेड बोसोन और प्रोटॉन में हुआ है। इसके बारे में सबसे पहले इसको जानने के पहले लार्ज हैड्रन कोलाइडर के बारे में जानते हैं कि यह होता क्या है, जिसके अंतर्गत इस प्रक्रिया का संचालन किया जा रहा है। लार्ज हैड्रन कोलाइडर जो है वह दुनिया का और सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली त्वरक कण आता है। यह जेनेवा के पास सर्न के द्वारा स्थापित किया गया है। यह लार्ज हैड्रन कोलाइडर एक 27 किलोमीटर की सुपर कंडक्टिंग मैग्नेटिक्स की एक वृत्ताकार संरचना होती है जो कि त्वरकों के माध्यम से कणों की ऊर्जा को बढ़ाया जाता है और ये लार्ज हैड्रन कोलाइडर लगभग प्रकाश की रफ्तार से गति करने वाले कण पुंजों को आपस में टकराया जाता है। इस खोज के बारे में, खोज जो है यह एक बहुत ही दुर्लभ क्षय प्रक्रिया होती है जिसमें हिग्स बोसोन के साथ साथ हमारे ब्रह्मांड के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान होती है। यह क्षय को सर्न के लार्ज हैड्रन कोलाइडर के लिए जनरल पर्पज डिटेक्टर यथा एटलस और सीएमएस में देखा गया था। इस खोज में के अंतर्गत आता है कि यह ऐसे क्षय कणों को अस्तित्व अप्रत्यक्ष प्रमाण प्रदान करता है जिनका पूर्वानुमान standard model of particle physics में नहीं किया गया।
और यह शोध पांचवें मौलिक बल का भी पता चल सकता है जिससे खोज अभी तक नहीं हुई है। भौतिक शास्त्रियों ने वर्तमान में चार मूल बलों की मान्यता दी गई है, जिनमें शामिल है प्रबल बल, दुर्लभ बल बल, विद्युत चुंबकीय बल और गुरुत्वाकर्षण बल आते हैं। अब आता है सर्न फिफ्टीन नाइनटीन फिफ्टी फोर में के सर्न के शोधकर्ताओं ने ब्रह्मांड की मूलभूत संरचना के बारे में जानने का प्रयास और पदार्थ के मूल घटकों का अध्ययन किया है, जिसमें भारत इसका सहयोगी सदस्य है। हिग्स बोसॉन के बारे में, जो कि एक प्रचलित रूप से गॉड पार्टिकल भी इसे कहा जाता है और यह एक उपपरमाणु कण होते हैं, जिन्हें पहली बार 1960 के दशक में भौतिक शास्त्री पीटर हिग्स और अन्य वैज्ञानिकों ने बताया था और इस बल को दर्शाते हैं कि कोई कण ऊर्जा क्षेत्र से गुजरने के समय अनुभव करता है, जिसे हिग्स फील्ड कहा जाता है और ये संपूर्ण ब्रह्मांड में पाया जाता है। और उदाहरण के तौर पर देखा जाए तो इलेक्ट्रॉन की हिग्स फील्ड के साथ परस्पर क्रिया के दौरान अनुभव किए जाने वाले प्रभावों को हिग्स बोसॉन के साथ परस्पर क्रिया का परिणाम माना जाता है। हिग्स बोसॉन का जो द्रव्यमान है वह एक सौ पच्चीस से पैंतीस, एक सौ पच्चीस दशमलव पैंतीस गीगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, जो प्रोटॉन के द्रव्यमान का लगभग 133 गुना होता है और यह स्केलर पार्टिकल है। इसका स्पिन जीरो है, इसमें कोई कोणीय वेग संवेग नहीं होता है। अब आता है standard model of particle physics के बारे में कि यह होता क्या है। इसके अनुसार यह बारह मौलिक कण पदार्थ कण होते हैं, जिन्हें क्वार्क या प्रोटीन या न्यूट्रॉन बनाते हैं और लेप्टॉन जिनमें इलेक्ट्रॉन शामिल होते हैं उनके रूप में वर्गीकृत किया जाता है। स्टैंडर्ड मॉडल एक सैद्धांतिक फ्रेमवर्क होता है जो पदार्थ के मौलिक कणों और उनकी पारस्परिक क्रियाओं की व्याख्या करते हैं और इस मॉडल में पदार्थ के व्यवहार को नियंत्रित करने वाले चार बलों में से तीन बलों को शामिल किया जाता है, जिसमें विद्युत चुम्बकीय बल, प्रबल बल और कमजोर बल आते हैं। स्टैंडर्ड मॉडल के तहत गुरुत्वाकर्षण बल को इसमें शामिल नहीं किया गया। संबंधित घटनाक्रम में आता है चिरल बोस तरल अवस्था, जो कि हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के भौतिकविदों ने दावा किया है कि यह पदार्थ एक बिल्कुल नई अवस्था चरल बोस तरल अवस्था की खोज की है। चरल बोस अवस्था एक विशेष सामग्री की दो परतों को बहुत कम तापमान पर साथ लेकर की है और इसमें शोधकर्ताओं की इस अवस्था की प्राप्ति के लिए फ्रस्ट्रेशन मशीन निर्मित की है, जो दो परत वाली सेमीकंडक्टिंग डिवाइस होती है। इसमें क्वांटम अवस्था में ठोस तरल गैसीय अवस्था को काफ़ी अलग व्यवहार करता है और इन अवस्थाओं के भीतर कणों की अंतःक्रिया अंततः संभावनाओं को जन्म देती है। नैनोफेनोमेटिक नैनोफोटोनिक इलेक्ट्रॉन एक्सीलेटर के बारे में, जिसे विश्व के सबसे छोटे कण त्वरक नैनोफोटोनिक इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेटर को शुरू किया है। यह एक तरह की छोटी माइक्रोचिप होती है तथा साथ ही इसमें एक छोटी, बहुत छोटी वैक्यूम ट्यूब भी लगी होती है। यह ट्यूब हजारों एकल पिलर से बनी होती है और एक एक्सेलरेटर के निर्माण का मुख्य लक्ष्य कैंसर के लक्षित उपचार में त्वरणशील इलेक्ट्रॉन द्वारा मुक्त ऊर्जा का उपयोग करना होता है। यह लार्ज हेड्रॉन कोलाइडर के समान होता है क्योंकि ये दोनों ही कणों को त्वरण प्रदान करने के लिए चुंबकीय क्षेत्र निर्मित होते हैं।
अब आता है सुपर कंडक्टिविटी के बारे में। हाल ही में कमरे के तापमान पर सुपर कंडक्टिविटी को दर्शाने वाले पदार्थ एल के नाइन नाइन की खोज का दावा झूठा किया गया। सुपर कंडक्टिविटी एक ऐसी परिघटना होती है जिसमें कुछ पदार्थ क्रांतिक तापमान के से नीचे ठंडा होने पर शून्य विद्युत प्रतिरोध और पूर्ण प्रतिचुंबकत्व का गुण निर्धारित करते हैं। क्रांतिक ताप वह तापमान होता है जिन पर कोई पदार्थ आकस्मिक रूप से सामान्य चालक अवस्था में अतिचालक अवस्था में परिवर्तित होते हैं और जब किसी पदार्थ को उसके क्रांतिक ताप से नीचे ठंडा किया जाता है तो वह सुपर कंडक्टिव अवस्था में प्राप्त होते हैं और इस प्रक्रिया के दौरान पदार्थ पूर्ण प्रति चुंबकत्व की स्थिति में आ जाता है, जिसे माई स्तर माइस्टर प्रभाव कहा जाता है। इसकी अतिचालकता या कंडक्टिविटी की जो खोज है 1911 में हेई के कॉमेडलिंग ओन्स के द्वारा की गई और वर्तमान में सुपर कंडक्टिविटी केवल बहुत कम तापमान या शून्य से माइनस दो सौ पचास डिग्री सेल्सियस के नीचे प्राप्त किया जाता है। उदाहरण के तौर पर पारा, सीसा, एल्यूमिनियम, टिन, नाइओबियम जैसे पदार्थ क्रांतिक ताप सुपर कंडक्टिव गुण को प्रदर्शित करते हैं। शून्य प्रतिरोध कैसे काम करता है इसके संदर्भ में सामान्य परिस्थितियों में क्रिस्टलीय ठोस से गुजरने के दौरान इलेक्ट्रॉन्स को प्रतिरोध या बाधा का सामना करना पड़ता है। यह प्रतिरोध क्रिस्टलीय जालीनुमा संरचना में कंपन करने वाले परमाणु के साथ इलेक्ट्रॉन में होने वाली अंतःक्रिया का परिणाम होते हैं। अब आता है कमरे के ताप पर सुपर कंडक्टिविटी के बारे में कि कमरे के तापमान वाला सुपर कंडक्टिविटी एक ऐसा पदार्थ होता है जो ऑपरेटिंग तापमान पर सुपर कंडक्टिविटी गुण प्रदर्शित करने में सक्षम होता है। इस मामले में इसे जीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर का तापमान ऑपरेटिंग तापमान होता है। यह कमरे के तापमान पर सुपर कंडक्टिविटी प्राप्त करने की प्रक्रिया कई अन्य पहलुओं को प्रभावित करती है, जैसे सुपर कंडक्टिविटी के लिए अत्यधिक दाब युक्त पूर्ण स्थितियों का निर्माण कर पाना कठिन होता है। दूसरा आता है उच्चतर तापमान पर कूपर युग्म नहीं बनते हैं। कमरे के तापमान पर तापीय ऊर्जा अपेक्षाकृत अधिक होती है, जिससे इलेक्ट्रॉन के लिए कूपर युग्म बना पाना और ऊर्जा अवरोध को दूर करना पाना मुश्किल होता है। मुख्य उपयोग को देखा जाए तो कमरे के ताप पर सुपर कंडक्टिविटी होती है, जिसमें ऊर्जा के अंतर्गत आता है कि इसे ग्रिड के जरिए उच्च दक्षता और कम खर्च में विद्युत ट्रांसमिशन संभव हो सकेगा। जैसे उदाहरण के लिए सुपर कंडक्टिविटी रे जनरेटर। स्वास्थ्य में यह उन्नत मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग प्रौद्योगिकी आता है। ट्रांसपोर्ट में यह मैग्नेटिक लेविटेशन ट्रेन तकनीक की लागत कम करता है और अन्य में देखा जाए तो इनका लार्ज हेड्रॉन कोलाइजर जैसे अलग अलग प्रयोगों के लिए एक्सेलरेटर और न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस के रूप में इनका उपयोग किया जाता है। अब आता है सेमीकंडक्टर के बारे में। सेमीकंडक्टर जो है इन्हें इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की एक समिति ने इंडिया सेमीकंडक्टर रिसर्च सेंटर की स्थापना की है।
यह एक ऐसा पदार्थ होते हैं जिनमें विद्युत गुण होते हैं और यह कंप्यूटर और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के आवश्यक होते हैं। सेमीकंडक्टर, कंडक्टर या सुचालक और इंसुलेटर या कुचालक के बीच चालकता वाले पदार्थ होते हैं। डायोड, ट्रांजिस्टर, इंटीग्रेटेड सर्किट और दूरसंचार उपकरणों सहित इलेक्ट्रॉनिकों के अन्य उत्पादों में सेमीकंडक्टर आवश्यक आते हैं। अब आता है दुर्लभ भूतत्व के बारे में। दुर्लभ भूतत्व हैदराबाद स्थित राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान ने आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले में पंद्रह दुर्लभ भूतत्वों के बड़े भंडार खोजे हैं। दुर्लभ भूतत्व के बारे में देखा जाए तो यह दुर्लभ भू ऑक्साइड भी इन्हें कहा जाता है। ये चांदी के जैसे सफ़ेद सत्रह नरम भारी धातुओं का एक समूह होते हैं जो आवर्त सारणी के साथ प्राप्त होते हैं। इसमें स्कैंडियम, यट्रियम, फिफ्टीन लेंथेनाइड तत्व शामिल हैं। फिफ्टीन लेंथेनाइड तत्व में lanthanum, cerium, praseodymium, neodymium, promethium, samarium, europium, gadolinium, terbium, dysprosium, holmium, erbium, thulium, ytterbium और लुटेटियम इसके अंतर्गत आते हैं। ये जो दुर्लभ भूतत्व होते हैं ये सभी तत्व धातु हैं। इनके कई गुण समान होते हैं और अक्सर यह भूगर्भिक निक्षेपों के साथ प्राप्त होते हैं। इनका उपयोग अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी में, रक्षा प्रौद्योगिकियों में तथा सेल फोन, कंप्यूटर, इलेक्ट्रिक वाहन जैसे इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में व्यापक रूप से किया जाता है और इन तत्वों में ल्यूमिनेसेंट और उत्प्रेरक गुणों की बजाय इनका उपयोग किया जाता है। अब आता है वेनेडियम के बारे में। सुर्खियों में क्यों कि भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के शोधकर्ताओं ने गुजरात की खंभात की खाड़ी में वेनेडियम की खोज की है। वेनेडियम एक क्रिटिकल मिनरल है और इससे संबंधित तथ्यों को देखा जाए तो टाइटेनो मैग्नेटाइट वेनेडियम की एक प्राथमिक स्रोत है और दुनिया की अट्ठासी प्रतिशत वेनेडियम टाइटेनो मैग्नेटाइट से प्राप्त होता है और जब पिघला हुआ लावा तेजी से ठंडा होता है तो इसे टाइटेनो मैग्नेटाइट का निर्माण होता है और यह पहली बार भारत के अपतटीय तलछट में वेनेडियम की मौजूदगी का पता लगाता है। वेनेडियम एक रासायनिक तत्व है जिसका रासायनिक संकेत भी है और इसकी परमाणु संख्या तेईस है। इसे एक ट्रांजिशन मेटल के रूप में वर्गीकृत किया गया है। ट्रांजिशन मेटल वह मेटल होता है जो कि धात्विक तत्व होते हैं। इन्हें आवर्त सारणी के दोनों किनारों के बीच एक पुल या ट्रांजैक्शन के रूप में कार्य करते हैं और भारत सरकार द्वारा निर्धारित किए गए तीस क्रिटिकल मिनरल की सूची में भी इन्हें शामिल किया गया है और यह दुनिया में भूपर्पटी में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जाने वाला एक प्रमुख तत्व आता है। अब आता है वेनेडियम के बारे में। वेनेडियम वैश्विक स्तर पर ब्राजील दुनिया का सबसे बड़ा निर्यातक है। इसके बाद रूस और दक्षिण अफ्रीका का स्थान आता है और 2022 के आंकड़ों के अनुसार देखा जाए तो दुनिया में वेनेडियम सबसे बड़ा भंडार चीन के पास है और चीन इसका बड़ा उत्पादक भी है। भारत में कर्नाटक, महाराष्ट्र, उड़ीसा वेनेडियम भंडारण के प्रमुख राज्य, जिसमें अरुणाचल प्रदेश में 2021 में वेनेडियम के भंडार पाए गए।
वेनेडियम रिडॉक्स फ्लो बैटरी के बारे में। यह एक प्रकार की रिचार्जेबल फ्लो बैटरी होती है। वेनेडियम आयनों का एक सक्रिय सामग्री के रूप में उपयोग किया जाता है। इसका कार्यप्रणाली के अंतर्गत देखा जाए तो यह ऊर्जा दो इलेक्ट्रोसाइट टैंकों से संग्रहित होती है, जिसमें बैटरी सेल के युग युग में जुड़े होते हैं। वेनेडियम का ऑक्सीकरण चार अलग अलग अवस्था में होता है और यह एक अनूठी विशेषता को रखता है। सभी चार अवस्थाओं में प्रत्येक में वेनेडियम में एक अलग विद्युत आवेश होता है और इसका उपयोग ऊर्जा भंडारण के उत्प्रेरक के रूप में कार्य किया जाता है। यह प्रारंभिक स्थापना लागत इससे अधिक होती है। वेनेडियम का उपयोग परमाणु रिएक्टर में किया जाता है। औषधीय उपयोग में भी होता है, जैसे कि डायबिटीज, प्री डायबिटीज इलाज के लिए उत्प्रेरक के रूप में और अन्य उपयोग के अंतर्गत इसका उपयोग आता है। फिर आता है कि स्टील उत्पादन के संदर्भ में देखा जाए तो जो कि एक मिश्र धातु का उपयोग तत्व के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। यह मजबूत भी होती है, कठोर भी होती है और ऊष्मा प्रतिरोध को भी बढ़ाती है। और इसके अलावा भार की तुलना में इनकी मजबूती अधिक होती है, जिसके कारण ऑटोमोबाइल और एरोस्पेस इंडस्ट्री अधिक ईंधन क्षमता प्राप्त करने के लिए इनका उपयोग किया जाता है। इनकी भौतिक गुणधर्म में देखा जाए तो यह मानक परिस्थितियों में सख्त एवं चांदी जैसी दूसरे रंग की धातु होती है। प्रयोगशाला में निर्मित हीरे के बारे में कि हाल ही में भारतीय प्रधानमंत्री ने संयुक्त राज्य अमेरिका की अपनी राजकीय यात्रा के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका की प्रथम महिला को सात दशमलव पाँच कैरेट का पर्यावरण अनुकूल प्रयोगशाला में निर्मित हीरा भेंट किया। प्रयोगशाला में निर्मित हीरा एक तरह का शुद्ध कार्बन के क्रिस्टलीकरण के माध्यम से कृत्रिम तरीके से निर्मित हीरे होते हैं। इन भौतिकी और रासायनिक गुण प्राकृतिक हीरे के समान होते हैं और हीरो की कठोरता और मजबूती के कारण इनका उपयोग आमतौर पर उद्योगों में किया जाता है। इनका उपयोग कस्टर्स, कटर्स और कठोरता और मजबूती की आवश्यकता वाले अन्य उपकरण या मशीनों में किया जाता है। इलेक्ट्रॉनिक्स में शुद्ध कृत्रिम हीरे का इस्तेमाल उनकी उत्कृष्ट तापीय चालकता के कारण उच्च शक्ति वाले लेजर डायोड, लेजर एरे, उच्च शक्ति वाले ट्रांजिस्टर हेतु ताप प्रसारक के रूप में उपयोग किया जाता है। लेड ग्रो डायमंड के बारे में और प्राकृतिक हीरे के बारे में, जो कि लैब में, में निर्मित हार्मोन निर्मित जो हीरे होते हैं वह किसी भी तरह की गंदगी या अशुद्धि इनमें नहीं पाई जाती है। एक किफ़ायती और उत्तम गुणवत्ता वाले होते हैं। यह बहुत कम या बिना किसी पर्यावरण क्षति के बनाया जाता है। गारंटीकृत मूल स्रोत और स्रोत को ट्रैक किया जाता है। प्राकृतिक हीरे के अंतर्गत आता है कि इनकी क्रिस्टल संरचना में कई अशुद्धियाँ और स्ट्रेंस होते हैं। ये प्राकृतिक स्रोत और कठिन कठिन खनन प्रक्रिया के कारण महंगा होता है। प्राकृतिक हीरो के खनन से जल प्रदूषण होता है और प्राकृतिक हीरे संघर्ष वाले क्षेत्रों से संबंधित होते हैं। तो इन हीरो में दोनों में ये डिफरेंसेस होता है। अब आता है कि इसके उत्पादन के तरीके को देखा जाए, जो कि प्रयोगशाला में हीरे को उत्पादित किया जाता है, कि उच्च तापमान और उच्च दाब की एक विधि होती है जिसे आमतौर पर ग्रेफाइट का उपयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है। और रासायनिक बाष्प निक्षेपण विधि के माध्यम से सरकार ने प्रयोगशाला में निर्मित हीरे पर पाँच परसेंट टैक्स को समाप्त कर दिया। अब आता है ज्वाइंट मैग्नो रेजी रेजिस्टेंस के बारे में। यह जो है इसे हाल ही में नोबेल पुरस्कार विजेता आंद्रे गीम ने पाया कि ग्राफीन कमरे के तापमान पर एक विषम किंतु ज्वाइंट मैग्नेटो रेजिस्टेंस प्रदर्शित करता है। यह एक सुचालक होता है जो कि विद्युत प्रतिरोध का परिणाम है, जो निकटस्थ निकट सामग्रियों के चुंबकीय क्षेत्रों को प्रभावित करता है। इन सामग्रियों को एक ही दिशा में चुंबकित किया जाता है और इनके सुचालक में विद्युत प्रतिरोध कम होता है, जबकि दूसरी दिशाओं में एक दूसरे के विपरीत होता है और प्रतिरोध को ये बढ़ाती हैं। इनके अनुप्रयोग को देखा जाए तो यह computer, biosensor, micro electro mechanical system और medical immersion, hard disk drive और मैग्नेटो रेजिस्टिव में किया जाता है। ग्राफीन के रूप में है एक कार्बन अपररूप है जिसमें कार्बन परमाणुओं की एकल परत होती है। परमाणु मधुमक्खी के षष्ठकोणीय छत्ते जैसी जाली में कस कर बंधे होते हैं। इनका उपयोग ऊर्जा में, सेंसर या बायोसेंसर में और जैव चिकित्सा में होता है। पहला ग्राफीन इनोवेशन सेंटर केरल में स्थापित किया गया। ग्रेफाइट के बारे में, ग्रेफाइट जो बारे में, ग्रेफाइट जो है वह क्रिस्टलीय कार्बन और प्राकृतिक रूप में पाया जाता है। यह प्राकृतिक और कृत्रिम दोनों तरीके से प्राप्त होता है। प्राकृतिक रूप से यह क्रिस्टलीय आकारहीन और परतदार होता है और कृत्रिम में इसे कोक या पित्त से बनाया जाता है। यह कार्बन के अपर रूपों में से एक है। यह ऊष्मा और विद्युत का सुचालक होता है। इसका उपयोग पेंसिल, स्नेहक, पॉलिश, बैटरी, परमाणु रिएक्टर के कोर के आदि के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। अब आता है रेडियोमेट्रिक डेटिंग के बारे में। रेडियोमेट्रिक डेटिंग को हाल ही में पता चला है, अध्ययन से पता चला है कि कार्बन डेटिंग में कार्बन 14 का उपयोग किया जाता है। उसी तरीके से कैल्शियम 41 का उपयोग रेडियोमेट्रिक डेटिंग में किया जाता है। इसके लिए एटम ट्रेस एनालिसिस नामक तकनीक का उपयोग किया गया है। रेडियोमेट्रिक डेटिंग एक तरीके का रेडियो कार्बन डेटिंग या कार्बन 14 डेटिंग कार्बनिक पदार्थ के सटीक आकलन हेतु उपयोग किए जाने वाली एक वैज्ञानिक पद्धति होती है, जिसके तहत किसी लकड़ी की कलाकृति, चट्टान या जीवाश्म का इसके भीतर मौजूद रेडियोधर्मी आइसोटोप जैसे कार्बन 14, पोटेशियम 14, आर्गन 14 के उपस्थिति के आधार पर इनकी सटीक आयु का आकलन किया जाता है। कैल्शियम 41 जो है वह एक तरीके का हाफ लाइन, इनकी निन्यानवे हज़ार चार सौ वर्षों से हाफ लाइन वाला कैल्शियम का दुर्लभ दीर्घकालिक रेडियो आइसोटोप होता है। इसकी उपलब्धता या मिट्टी में ब्रह्मांडीय किरणों की परस्पर क्रिया के माध्यम से निर्मित होता है और भूपर्पटी में पाया जाता है और इसकी उत्पत्ति कार्बन 40 की तुलना में कम होती है। कार्यप्रणाली को देखा जाए तो यह जब कोई कार्बनिक इकाई जीवित होती है तो उसका शरीर कार्बन 14 परमाणु को अवशोषित और साथ ही उत्सर्जित करता है। यह मृत हो जाती है और यह प्रक्रिया बंद हो जाती है और यह मौजूद कार्बन 40 का क्षय भी होने लगता है। इनकी सीमाओं को देखा जाए तो कार्बन 14 एक अस्थिर और कमजोर रेडियोधर्मी आइसोटोप भी होते हैं।
अब आता है राष्ट्रीय रोबोटिक रणनीति मसौदा के बारे में। इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने राष्ट्रीय रोबोटिक रणनीति का मसौदा पेश किया। राष्ट्रीय रोबोटिक रणनीति के बारे में कि यह रोबोटिक तकनीक रोबोट का डिजाइन, निर्माण, संचालन और उपयोग शामिल होता है। रोबोट सेंसर के जरिए आसपास के परिवेश में अनुकूल संचालित और निर्णय लेने की गणना करती है। यह रोबोट्स का वर्गीकरण औद्योगिक रोबोट, सर्विस रोबोट और चिकित्सा रोबोट में किया जाता है। यह सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत एक कार्यान्वयन एजेंसी होगी जो कि दो स्तरीय संस्थागत इसका ढांचा है और यह Telangana state robotics framework launch करने वाला देश का पहला राज्य बन गया। रोबोटिक्स के बारे में जिसमें पहला आता है स्वास्थ्य देखभाल सेवा, दूसरा विनिर्माण, तीसरा राष्ट्रीय सुरक्षा में और कृषि से संबंध में इसका मुख्य उपयोग किया जाता है। इनसे संबंधित विकास में जैसे रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन के बारे में सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन लैब का उद्घाटन किया है। इसका निर्माण फ्यूचर स्किल प्राइम प्रोजेक्ट के तहत किया गया है और यह प्रोजेक्ट सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा वित्त पोषित है। इसका लक्ष्य दस उभरती प्रौद्योगिकियों में एक अपस्किलिंग और रीस्किलिंग इकोसिस्टम बनाना है और यह उभरती प्रौद्योगिकियों के विकास में artificial intelligence, internet of thing और ब्लॉकचेन पर आदि होता है। रोबोटिक प्रोसेसिंग ऑटोमेशन के बारे में जो कि एक तरीके का रोब सॉफ्टवेयर रोबोटिक्स के रूप में जाना जाता है, मानव कर्मियों द्वारा ऑफिस में रोजमर्रा के कार्यों को करने के लिए इंटेलिजेंट ऑटोमेशन प्रौद्योगिकियों का उपयोग किया जाता है। हाइब्रिड नैनोकण के बारे में एक प्रयोग में वैज्ञानिकों ने सोने और तांबे के सल्फाइड में से बने ऐसे हाइब्रिड नैनोकण या नैनो हाइब्रिड का निर्माण किया है जिनका उपयोग कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करते हैं और ध्वनि तरंगों को उत्पन्न उपयोग करके उनका पता लगाते हैं। नैनो हाइब्रिड सामान्यतः आठ नैनोमीटर से कम आकार के होते हैं जो कि दो अलग अलग नैनोकण से मिलाकर बनते हैं। वो नैनो आकार एक से सौ नैनोमीटर का होता है। इनकी क्रियाविधि को देखा जाए तो इनका पहचान नैनो हाइब्रिड के फोटो कॉस्मेटिक गुण और उन्हें अवशोषित करने और उन्हें अल्ट्रासाउंड तरंग उत्पन्न करने में सक्षम बनाते हैं। एमआरआई और सीटी स्कैन की प्रक्रिया के दौरान यह बेहतर रेजोल्यूशन मिलता है। इनका उपचार नैनोकणों को फोटोथर्मल गुण उन्हें कोशिकाओं पर लक्षित प्रकाश के अवशोषित करके ऊष्मा उत्पन्न करने और ट्यूमर कोशिकाओं का पता लगाने के लिए सक्षम बनाता है और इनका उपयोग एंडोस्कोप का उपयोग करके नैनोकणों पर प्रकाश डालकर ऊष्मा पैदा करके उन्हें नैनोकण में सक्रिय किया जाता है और इस तरीके की प्रक्रिया कार्य करती है। अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों में देखा जाए तो आता है सफ़ेद फास्फोरस। ह्यूमन राइट्स वॉच के अनुसार हमास के साथ संघर्ष के दौरान इजरायल ने गाजा और लेबनान पर सफ़ेद फास्फोरस बम का इस्तेमाल किया। फास्फोरस मोम जैसा केमिकल होता है जो कि हल्का पीला और रंगहीन होता है और इसमें तीखी और लहसुन जैसी गंध होती है। इसका उपयोग सेना द्वारा अलग अलग प्रकार के गोला बारूद में आग लगाने के अभिकारक के रूप में उपयोग किया जाता है और ऐसा इसलिए क्योंकि यह ऑक्सीजन के संपर्क में आते ही हवा में।
स्वतः ही आग पकड़ लेता है। इसका उपयोग उर्वरकों, फूड एडेप्टिव और सफाई करने वाले यौगिकों के घटक के तौर पे किया जाता है। अब आता है सुपर क्रिटिकल कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में। आईआईटी मद्रास ने के शोधकर्ताओं ने सुपर क्रिटिकल कार्बन डाइऑक्साइड क्षीण होते जा रहे तेल और गैस भंडारों में तेल को बाहर निकालने के लिए एक अच्छा एजेंट है। Super critical carbon dioxide carbon dioxide की एक तरल अवस्था है जो कि क्रांतिक ताप और क्रांतिक दाब या उससे ऊपर रखा जाता है। गैस और तरल के मध्यवर्ती गुण के कारण सुपर क्रिटिकल कार्बन डाइऑक्साइड एक साथ कार्बन डाइऑक्साइड के प्रच्छादन और क्षीण हो चुके भंडारों में अधिक तेल प्राप्ति दोनों में मदद करता है। टेंटलम के बारे में, जिसे पंजाब में सतलज नदी में रेत के टेंटलम की धातु मिली है। यह एक दुर्लभ धातु है। यह ग्रे रंग की भारी धातु और तनाव युक्त और कठोर, बहुत कठोर होती है। यह उच्च संधारण प्रतिरोधी धातु और इसमें 150 डिग्री सेल्सियस से कम तक के तापमान में रासायनिक हमलों का प्रभाव नहीं होता और इनका गलनांक अधिक उच्च होता है। इसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक और अर्धचालक परमाणु ऊर्जा संयंत्र, हवाई जहाज, बायोमेडिकल जैसे उपयोग में किया जाता है। हाइपरलूप के बारे में, जो कि टाटा स्टील और two two R T O T R hyperloop ने हाइपरलूप तकनीक के विकास और संयुक्त रूप से कार्य करने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। यह T U T R hyperloop I I T Madras के संचालक एक डीप टेक स्टार्टअप होता है। हाइपरलूप यात्रियों और कार्गो के लिए प्रस्तावित एक अल्ट्रा हाई स्पीड युक्त जमीनी परिवहन प्रणाली, इसकी गति 700 मील प्रति घंटे से अधिक होती है। इसकी अवधारणा को एलन मस्क और उनकी कंपनी स्पेस एक्स तथा अन्य कंपनियों द्वारा प्रसारित किया गया। इसमें तीन आवश्यक घटक होते हैं, जिसमें ट्यूब, पॉन्ड और टर्मिनल आते हैं। ट्यूब एक बड़ी पॉन्ड के आने जाने पर मार्ग को छोड़कर दूसरी तरह से बंद या कम दबाव वाली प्रणाली या वैक्यूम तो होती है। पॉन्ड एक कोच होता है जहां पर एक वायुमंडलीय दाब को बराबर दबाव बनाए रखता है और टर्मिनल पॉन्ड में आगमन और प्रस्थान को प्रतिबंधित करता है। इसका लाभ इसमें बहुत तेजी से गति को परिवहन होता है, इसमें बिजली की खपत बहुत कम होती है। दीर्घकालिक नज़रिए से देखें तो इनका परिवहन लागत बहुत कम होती है। अब आता है यहाँ पर यह फिनिश होता है। परिशिष्ट में इसमें प्रमुख घटनाक्रम दिए गए हैं, जैसे मिशन आते हैं भारतीय अंतरिक्ष इसरो के अंतर्गत कौन कौन से मिशन है। एस्ट्रोसेट को ये इसरो के अंतर्गत भेजा गया था, जिसकी विशेषताओं में देखा जाए तो एस्ट्रोसेट गामा रे बस्ट परियोजना परिघटना का सफलतापूर्वक पता लगाया और इसमें 600 भी इसकी परिघटना है और यह पहला भारतीय मिशन है। फिर आता है reusable launch vehicle autonomous landing missile mission 2023, जिसका दोबारा उपयोग लाए जाने सकने वाले प्रक्षेपण यान प्रौद्योगिकी प्रदर्शन कार्यक्रम के तहत यह संपन्न हुआ है, जो कि लो लिफ्ट टू ड्रैग अनुपात वाला एक अंतरिक्ष विमान है जो पेलोड को निम्न भूकक्षाओं में स्थापित कर वापस पृथ्वी पर लौटाता है। इसमें भविष्य में भी इस यान का इस्तेमाल किया जाता है।
अब आता है P S L V orbital experiment module two के बारे में, जो कि P S L V C fifty five mission के पोएम टू का उपयोग करते हुए वैज्ञानिक प्रयोग किया गया। यह चार चरणों वाला प्रक्षेपण यान होता है, जैसा पहला और तीसरा चरण जो है वह ठोस प्रणोदक आधारित होता है और दूसरा और चौथा तरल प्रणोदक आधारित होता है। नासा इसरो सिंथेटिक रडार उपग्रह जो कि 2024 में प्रक्षेपित करने वाली योजना है। यह निसार एक वेधशाला है जिसे पृथ्वी की निम्न कक्षा में स्थापित किया जाएगा। यह बारह दिनों में एक बार पूरी पृथ्वी का चक्कर लगाएगा और अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा और इसरो ने इसे संयुक्त रूप से विकसित किया है। P S L V C fifty six जिसे इसरो ने सिंगापुर में के D S S A R उपग्रह और अन्य छह उपग्रहों को ले जाने वाली P S L V C fifty six के सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है। इसके प्रक्षेपण के साथ ही चौथे चरण की डी ऑर्बिटिंग प्रयोग का भी आयोजन किया गया और इसका उपयोग इस प्रयोग की में अंतरिक्ष के मौजूद मलबे में कमी लाई जा सकती है और साथ ही अंतरिक्ष के संधारणीय उपयोग को सुनिश्चित किया जा सकेगा। यहाँ पर इसके मेजर टॉपिक फिनिश होते हैं। अब आते हैं अंतरिक्ष मिशन और संबंधित घटनाक्रम, जिसमें नासा के द्वारा अंतरिक्ष मिशन आता है मार्च 2020। इसके बाद आता है solar territorial observatory spacecraft, tropospheric emission monitoring of pollution उपग्रह। इसके बाद आपके और उपग्रह आते हैं integral field ultraviolet spectroscope experiment mission. इसके बाद आते हैं Voyager two, Lucy mission, exobiology की S S extant life surveyor और पेस मिशन जो कि नासा 2024 में plankton aerosol cloud and ocean ecosystem mission launch करने की तैयारी कर रहा है। तो ये प्रमुख नासा के द्वारा मिशन प्रक्षेपित किए जाएंगे और जो कि किए जा चुके हैं, इसरो वाले मिशन है। यहाँ पर इसके साथ ही ये टॉपिक फिनिश होता है, मतलब कि आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी का ये जो टॉपिक था PT 365 का वह फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में आपको नेक्स्ट PT 365 आएगा, उसको कवर किया जाएगा। आप तब तक इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। pdf प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको pdf प्राप्त होगी। धन्यवाद।